शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें के यारू के लिए सब्सक्राइब के लिए सिप्पर्ण' कि दादा जब से हम यह आए हैं देख रहे हैं कि हरुज मर्किन इसी समय आसुलिये देवी मां के चर्णों में दिया जलाती हैं ऐसा का दुख है उन्हें का बताएं विटिया हमरे मालिक के पास दुनिया भार की दौलत मगर भगवान आउलात का दौलत से बिलकुल घर टी एए है तो यह क्या है यह सब क्या है पिछली साल के कंस्रुक्शन कंपणी के टैक्स लेकिन इतना टैक्स डिक साल बर अगार यह आपकी उन कम्पनियों के टैक्स हैं जो महराश्य गुजरात आंध्रा बास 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 टैक्स का मामला है धीरे से और प्यार से समझाईए काफी रात बिच चुकी है और बाहर तुपानी बारिज भी हो रही है बाकी काम कल कल लीजेगा धर में मालकिन आपका इंतजार कर रही है सुमन कहां जा रही हो सुमन अपनी चिराग को देखने शुमन बस करो दस साल से देख रहा हूं सुबह शाम तुब भगवान के सामने प्रार्थना करती हो दिया जलाती हो क्या फल मिला इसका अपने तकदीर में आउलाद का सुक नहीं है सुमन आज मेरी प्रार्थना मेरी तपस्या की परिक्षा है आज मैं देखना चाहती हूं कि पिछले दस सालों से लगातार जो चिराग में मैं बगवान के सामने जला रही हूं वो आज इस तूफानी हवा के जोकों में भी जलता रहता है या बुझ जाता है अगर वो पुझ गया तो मैं समझूंगी मेरी आशा का चिराग भी पुझ गया मेरी गोत कभी आबाद नहीं होगी और अगर वो जलता है तो मुझे मेरे विश्वास और मेरी प्रार्थना का फल्क जरूर मिलेगा का जरूर मिलेगा देखा आपने, देखा वो चिराग चल रहा है इसका मतलब मेरे बिश्वास और प्रार्थना का भल मुझे जरूर मिलेगा हमारा घर कुछियों से खेल उठेगा मैं माँ बनूंगी मैं माँ बनूंगी मैं माँ बनूंगी मैं माँ बनूंगी यहू अरे दिनु काका, जम्पा, रामकली, रमे अरे काओ, तुम लोग, इदर आओ, इदर आओ ये लो, खुशिया मनाओ, मिठाईया बाटो, ये लो, ये लो अरे मेरी तो आके भाड़ कर क्यों देख रहे हो मैं सठिया नहीं गया हूँ, खुशी से पागल हो गया हूँ कहा बात है मालिक, जिनकी बाप पहली बार आपको आतमा खुश देखा है, बहुत बड़ा कंट्राक मिल गया है का कंट्राक नहीं मिला, बहुत बड़ा खजाना मिल गया है मेरे घर में वह दौलत आ रही है, जिस दौलत के लिए सुमन दस साल से भगवान के सामने आसूओं के चिराग जला रही थी अरे उल्लू के बठ़ो, तुम्हारी मालकी मा बनने वाली है, मा भगवाल त्यावर राब चंत्र की महेश अरे सुधाकर आओ अरे तुम्हारे ओफिस फोन किया तो इस खुशकबरी का पता चला हम तो खुशकबरी सुनते ही पागल हो गए अरे पागल हो गए कि गारी में आने की बजया है पैदल चले आए जानते हैं कल रात की फ्लाइट से हम दोनों लंडन जाने वाले थे भाई सा कंठ आ हुआ का अरे अरे सुनिये लेकिन भाबीजी कहा है का मंदिर है कर दो अब कर देंट शर्क अचै कर देंट अब सुमान, सुमान सबर करो बस आगे, आगे आगे हस्पिटल नर्स, जल्दी आओ नर्स नर्स दक्र, लड़का हुआ है महेश, मुवारिको, क्या हुआ तुम बाप बन का महेश, अरे लड़का हुआ है महेश, सुधाका नर्स, ओक्सिजन अभी नी होश में आने और नॉर्मल होने में आदा घंटा लगेगा तब तक तुम बच्चे को क्लीन और ट्रीट करके लेआ अभी हम तुमको तुम्हारा ममे के पास लेके जाएगा इसे चेंज करके बैज लगा के तयार करो इसके मां जलिवरी के टाइम पर ही मर गई मेरे बच्चे को कुछ नहीं हो जाएगा मेरे बच्चे को कुछ नहीं हो जाएगा आप लोग उसे लाते क्यों नहीं है मेरे पास अखिर बात क्या है मेरे बच्चे को कुछ हुआ तो नहीं न वो ठीक तो है ना मेडम असल बात यह कि सुबह जो एक्सिदेंट हुआ था उस गड़वल में आपका बच्चा दूसरे बच्चे के साथ मिक्स हो गया और उन बच्चों में से आपका बच्चा कौन सा है इसका फसला नहीं हुआ यह में मतलब जिस वक्त आपकी पती ने बच्चा देलेवर किया थीक उसी वक्त वाड्व नमर तीन में दूसरी और ने एक बच्चे को जरम दिया बच्चे को माबाब का नाम और वाट का बिल्ला लगा जाता है लेकिन फार एक्सिटेंट के कारण नर्स बच्चे को बिल् पार बना रहे हैं इसमें परिशान होने की क्या बात है दोनों बच्चों को मेरी पत्नी के सामने रख दो जटके में पैचान लेगी कि हमारा बच्चा कौन सा है आपकी पत्नी भी नहीं पैचान पाएंगी क्यूंकि डिलिवरी के वक्त उनकी हालत ठीक नहीं थी और इस तो खुद ही आ गई पर सिस्टर लीला बच्चों को तुम और सिस्टर सूजी ही ट्रीट कर रही थी ना जी नहीं मैं तो दोनों बच्चों को लेबर रूम से लेकर आई थी मगर उसके बाद सिस्टर सूजी को बुलाव ना सॉरी सर सिस्टर सूजी फायर आक्सिजन में बुरी तरह जल गई उन्होंने अभी अभी थोड़ी देर पहले दम तोड़ दिया वाट वह भी बर गई डॉक्तर मैं कुछ नहीं जानता मुझे मेरा बच्चा चाहिए महेश मैं तो महेश हॉस्पिटल पर केस करूंगा तुम सब लोगों को जेल भीजुआ दूंदा और अपना बच्चा लेकर ही रहूंगा साइलेंट साइलेंट मेरा बच्चा गवा दियो और उपर से कहती है साइलेंट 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 सुधाकर तुए काम कर मेरा जो अखिल है न मिस्टर माथूर उनको जल्दी से बुला कर ला अभी तू जा मैं इनको देखूंगा भी छोड़ूंगा नहीं देखो डॉक्टर तुमने दोनों बच्चों की ब्लड टेस्ट करवाई जो ब्लड मेरी और मेरी पतनी से मिलता दोनों बच्चों को ले जा और उनकी तसली के लिए दोनों का ब्लड टेस्ट मालूम कर लो तसली क्या सब मेडिकल टेस्त हां मिस्टर महेश कॉप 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 ह मैं हुआ हा है कॉआ है आ कॉब कर दो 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 कि महेश क्या हुआ मिल गए रिपोर्ट थैंक यू पी ग्रूप आरिश निगेटिव यह तो यह तो मेरा ब्लड ग्रूप है और यही उस बच्चे का ब्लड ग्रूप है जो मेरा है का है वह बच्चा लाओ जल्दी इससे भी देखिए क्यों देखिए तो सही कर देखिए क्रूप आरिश निगेटिव कमाल है लेकिन नहीं मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं मेरे नुक्सान का इतना बड़ा दावा करूंगा कि आस्पताल लिलाम हो जाएगा पूरी दुनिया में बदनाम हो जाएगा यह आस्पताल देखते रहो अब कर सकता कैसी बात कर रहे हो माथुर साब इन होस्पिटल वालों की लापरवाही ने मेरे बच्चों को मिक्सप कर दिया और आप कहते कानुन कुछ नहीं कर सकता अरी यह तो सरासर धोका है चीटिंग है यह चीटिंग नहीं एक्सिडेंट है और एक्सिडेंट में बच्चे म अगर बच्चों को कुछ हो जाता तो हम हॉस्पिटल पर केस कर सकते थे अब आप एक काम कीजिए उस दूसरे बच्चे के बाप के साथ बात कीजिए उसके साथ सेटलमेंट करके अपना बच्चा ले लीजिए पैसला हो गया है भाई साथ हम डॉक्टर से कहकर इन दोनों बच बच्चों को आप इस तरह नहीं ले जा सकते आपके पास जो दूसरा बच्चा है उसको अगर कुछ भी हो गया तो उसके जिम्मेदार आप होंगे इंस्पेक्टर पेपर्स तैयार है ठीक है दोनों बच्चों की बराबर जिम्मेदारी आपकी है दूसरे बच्चे के बाप के आ जाने तक बच्चे के सरपरस्त आप हैं एंदर किदर जाता है तुम एग किस से कह रहा हो तुम से कह रहा हूं है जबान होश में और आफ काबू में रखो इस तरह तो इस बंगले के जोगीदार हो हम देश के जोगीदार हैं इसलिए अपने अकात में रहो लेकिन सार को रहा हो तुम काने आप तकदीर की तरह आँखे भी भूटी हुई है यह वर्दी दिखाई नहीं देथी यह मेडल दिखाई नहीं देथे हम मेजर बगावस सीने जिसम कड़कर आप खड़क से सलाम मारो आप पूछो कोने आप सर इदर कड़कर आप तुम्हारे वालिक का नाम क्या है महेश मनोत्रा तो जाओ उनसे काओ हम मिलने आए हैं जाप है है चक्रदारी दुनिया का हर चकर तेरी चकर से चलता है तकदीर का चकर भी तुही चलाता है कोई ऐसा चकर चला दे कि इन दौलत वालों का दिल पिखल जाए और इस गरीब का बच्चा इसी बंगले में रह जाए मुझे अप प्रभू इतना चक्र चला देना तो इतना काम करती ना प्रभू है कौन है तू मेरा नाम नहीं सुना आपने? बगावत सिंग जहे आपको लेति ही का और बिय को ऐट है? आपको बढ़ यहला है क्या यह सबस्या जल्दी आजा वह जल्दी आजा रहिं यह जा और आवर है इनका नाम है बगवट सिंग यह दूसरे बच्चे के बाप है नबस्टे भाई साथ आप शाःध मैं सुमन इन दोनों मैं से एक बच्चे की माहा आच अच नबस्टे भाई साथ आप तो आपने बच्चे को पहचान लेगे न पहचान लेंगे वाजी हूं सिपाही की निगा रखता हूं जब आंक बंद करके सरत पर दुश्मन को पहचान लेता था तो क्या आंक खुली रखकर अपनी अउलाद को नहीं पहचान सकता और मैं क्या वो खुद मुझे पहचान लेगा मुझे देखती उचल पड़ेगा और चिला कर कहेगा य वाकवी तमारा बच्चा तुम्हे पहचान लेगा बातें करके ज्यादा वक्त बर्बाद मत करो ऑच्चे पेश करो आँ लो आगे अब देखो बच्चे कैसे पहचान ले जाते है चुट्कियों में पताछा जाएगा प्र कौन सा बच्चा किसका है आँ यह यह नजवान ब यह किन cannabis करते हैं इतेर्फ फादर अपने बाप के बाप क्या आओओ अपने बाप के बाप पाther आ रे एक यह रोल रहा है इसने मेरव सूद्री बीकरदिय ची जी abandoned यह बचा मेरा निँछी तोही की हाथ का पूस उन मै यह है मेरा शेर मेरा फोजी जवान इसकी आखें बता रही है यह फोजी जनल है जवान आगे बढ़ेगा बिचले बट यह क्या है यह सब भीगा दिया यह दोनों के मिले भगत लगती है मिली भगत और बगला भगत गई भाड में पैचाना क्या नहीं देखो ना फूरा भेगा दिया क्यों बहुत दिंगे मार रहे थे कि बच्चा मुझे रेखते ही कूट पढ़ेगा उचल पढ़ेगा अब क्या हुआ अब नहीं उचला तो मैं क्या करूं मैं बच्चे के पैर मे लगे के जिस अब पैचाना का अब तो सिर्फ एक रास्ता बच्ता है क्या है जब तक इन दोनों बच्चों का फैसला नहीं हो जाता इनको यह है ने दीजिए क्या कैरी होया ऐसा कैसे हो सकता है अरे महेश भाबी को अपनी बात तो पूरी करने देर यार हा बावी बाबी ब कि यसे जैसे बड़े होते हैं उनकी शकल नाफ नक्षा रंक या तो उनकी माः पर जाता है यह बाप पर ॉटे हर्कतों में भी माभाब की जहलक नजर आती है क्यों नहीं काम करें इनको यहीं रखे और जैसे जैसे बड़े हो जाएंगे परेचानना ज्यादा आसान हो जाएगा अगर ऐसा हो सकता है तो मुझे मन्जूर है लेकिन मुझे मन्जूर नहीं है सुमन, कितने दिन हम दुसरे के बच्चे की परवरिश करते रहेंगे इसना लंबा इंतजार मुझसे नहीं होगा बिल्कुल नहीं होगा आरे मैंने जिन्दगी में कभी वो कॉंट्रक नहीं लिया जिसको मिलने में मैंने इक बड़े का इंतजार। और अपने बच्चों को पाने के लिए पर simplemente करूँ इंपोसिबल फैसला आज ही होगा कैसी बात कर रहा है तू कैसे करेगा फैसला ये कोई खाने की बात नहीं है ये बच्चे है और शिक्का नहीं जो उच्छाला और चिटपट करके मालूम कर लिया अगर बच्चों की परविश में कोई कमी हुई तो पुलीस बच्चों को उठाकर ले जाएगी और अगर मेजर ने पुलीस को रिपोर्ट कर दी और पुलीस ने बच्चों को अपनी कस्टेजी में ले लिया तो बरसों मुकदमा लड़ना पड़ेगा हम बूड़े हो मेरे खाले बच्चों को यही रहने दिया जाए वह लिए इन्हें भी मंजूर है आप मेरी एक शर्त है शर्ते सुनो जा एक शर्त और आपकी जाहर से बात है बच्चों की परवरिश और उनकी ट्रेनिंग की टाइमिंगा फैसला तो हुआ है नहीं मैं भी चाहूंगा इनकी परवरिश करूंगा बच्चों के साथ का वक्त तो आप दोनों ने आपस में बात लिया सुबह साथ से दो आप और दोपेर के दो से दस आप तो फिर मेरे लिए कौन सा वक्त रह जाता है यह आपके लिए रात के दस बज़े से लेकर सुबह के साथ बज़े तक जो वक्त है कि यह भी रो रहा है और यह भी रो रहा है कमाल है जब लेफ्ट वाला रूता है तो राइट वाला भी रूता है और जब राइट वाला हासता है तो लेफ्ट वाला भी हासता है कि अडिमे लिपotion करते रहेंगा इनका नाम कालगा इन रख दोना कंशा कुलीन काम हैं हम रगते हैं दूनास की शक्रें पुझल फोजी जर्न लोगी तरह हैं एक का नाम होगा सिकंदर दूसरे का नाम पौरस सिकंडर पॉरस। त्वारे तरह पुराने नम मेरी तरह। अरे नम मैं रखता हूं। एक का नाम दवल्ट चंद और दूसरे का नम अमीर चंद। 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 नम रखो के सारी जिनदगी लोगों सा चंदना इसाल ही मांगते रहेंगे। कोछ फॉ अब स्वास्था द्यूर्श भाइन कि अचुटे मालिक का नाम मतारा है अब का मिच कोवा दूसरे का बड़ कोवा जो हमारे बच्छो कोवा बोलता है साहिब हम्रे गाह में पड़े अत्मी का ऐसे ही नाम होगा है मैं तो पहले से इने मंद में सुरेन और नरेन पुकरती आ रही हूँ क्योंकि इन दोनों की शकले भी मिलती है और आदते भी तो एक का नाम सुरेन और दूसरे का नरेन कैसे रहेगा बैसाब मुझे बहुत पसंदे अच्छा है फेरो पहले मुझे तो पुछो पहले का नाम सुरेंदर दूसरे का नाम नरेन और दूसरे का नाम सुरेन इसलिए जब बड़े हो जाना तो अपनी सारी जिन्दगी मा के दूद का सूद उतारने में गजार देना क्योंकि मा के दूद का करस्तु को उसको इतार ही नहीं सकता है कहते हैं सान की सारी जिन्दगी की एक तरफ और मा के दूद की एक खीमत एक तरफ इसलिए कभी भूलकर यह भूले में भूलकर मा का दिल मत दुखाना नहीं दिखाएंगे ना जल्दी से सामान उतारो आउ आउ अंदर आउ अफिस लगाना टेपर निकालना और काम शुरू करना जल जल मेले गोश्च उतर के बिगड़ना नहीं है हो अ मुख़ण से कि को बच्चों की परवरिश करने का टॉट मेरा हैं उस मेरे ऑफिस में रहता हूं तो इन बच्छों की परवरिश क्या खाल करूंगा तो इसलिए आज से दो बज़े से दस बज़े तक मेरा दफ्तर मेरे घर में होगा यहां सर आपको कुछ इंपॉर्टन फाइल्स देखनी थी ओके एक्स्क्यूज मी यह अरे नरेन सुरेन क्यों रोते हो अब मैं आ गया हूँ यह लिजे मलकीन हाँ तरह संभाल के हाँ मेजर साप बोले है कि सुभा साथ बज़े बच्चों को ले जाएंगा हाँ मुझे पता है दिनुका का आप लोग जाएए अच्छा अच्छा आपको रोना आ गया आप यहां रहिए मैं इसे उठाती हूँ खुश खुश मच्ची का नाम सुरेन और मार्म जंटृ AWS आ shore क्या मतलब रैस यहाम दुनों के बच्चे आप इनका नाम लेखियर लगाई है मेरा पडि़किये लिखे लिखिये ना तो आप हम मेजर बगावर संग्र मेश मलोत्रा कृ झू कि इसका नक छोटा है साला मेजर की तरह कि इसका नक उच्छा है कि इसके आखे तो माँ पर गई है कि क्या मुसीबत है एक की नाक मिलती है तो दुसरे की आख मिलती है एक का गाल मिलता है तो दुसरे का ओठ मिलता है अब मैं क्या करूँ एक की आख लेकर दुसरे का धड़ लेकर तीसरे का हाथ लेकर चौथे का पैर लेकर मैं आपना बेटा बना लूँ वो तो चीक है तो किसी से नहीं मिलता उसका क्या करें उसके लिए तो पेंटिंग करनी पड़ेगी अरे भागाओ जाल पिछले आठ साल से चितपट कर रहा हूं लेकिन कोई जवाब नहीं मिल रहा है आज ट्राइब करके देखे चीत आया तो सुरेन मेरा बेटा और पट आया तो नरेन मेरा बेटा हो जाए पच पच आम लोग यही देखते आ रहे है अब लेकिन मम्मी आई गया दोड़के तो फिर आपने वही हरकत कर दीख पिछले 20 सालों से मैं आपको कहती आ रही हूं कि चितपट करना छोड़ दो मैं तो दोनों को अपनी आउलाद समझती हूं और यह भुला भी चुकी हूं कि इसमें से एक बेटा हमारा नहीं है लेकिन मैं नहीं भुला हूं अब मेजर डैडी आइडी आएंगे और मम्मी को पिट थपकने का इशारा करें गे ऐस दूज़ अरे यह क्या हूं कि अरी यह क्या कि इस बार भी सिख्खा बाहर निकालने के पज़ा है अंदर धखल दिया ओ मय गौड अब क्या होगा कि अच्छ में Nicole बूला हो कि अनान लुदैया कि विछ नंग से तुम्हारे कारण हो रहा है यह सब नुघर के लिए पिछले साल से घर में कभी सड़क में कभी सड़का सब्सक्राइब निगल चुका हूँ मैं एक अच्छे कासे आदमी को पैसे डालने का डिब्बा बना दिया है तुमने तो अच्छा है ना इस सेफ डिपोजट वोल्ड में जमा हो रहा है जब रेटायर हो जाओगे तो तुमको उल्टा लटका सारे पैसे निकाल लेंगे उस पैसे से नहीं बि वाँ, शीज़ बीओफुल यार, चल चला जा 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 तुमको अच्छा कर यार, सबर कर थोड़ा भाई, यह लड़की है या कयामत अरे यह सबना है की अकिकत, अच्छा देख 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 ओपर ते क्या है, चान देख की सूरज है कभूता जै, ओ, इसका मतलब यह दिन है इसका मतलब Uber Weird, इसका मतलब यह सपना नहीं हखिकात है वाए, देनी क्हाना नशिक तो जवर दास है, ओ ऑए ओगा के आगा यह CAP देख आगा तेक हज़ कमउगे बाई चली गई अपनी किसमत ही ऐसी है यार लड़की बहुत अची थी ना यहां मैं फोन नंबर भी नहीं लिया यह रहा उसका चली फोन नंबर अर्य चाहो तो उसका आप पता भी दे दू वाइनौक्ट वाइनौक्ट क्योंकि वो मेरी सहली की बेटी है और उसके बाप के बारे में नहीं जाना चाहोगे तूं बता बता च्या करते वह बताई वो पुलिस कमिशनर है और अब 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 माहा हम बच्पन से देखते आ रहे हैं तो मंदिर में आकर दो दिये क्यों जलाती हो बेटे जब तुम दोनों में से मेरे पास एक भी नहीं था तो मैं भगवान के सामने एक दिया जलाती थी और हर वक्त उससे ये प्रार्थना करती थी कि मेरे सूने आंगन में एक दिया जला दे फिर इस दयालू भगवान में मुझ पर दया कि मुझे एक के बज़ा दो दो तुम दोनों इसी के वर्दान हो तभी से में तुम दोनों के नाम पर दिये जलाती हूं तुम दोनों तो मेरे आंखे हो मेरे तो आनमूल रतन हो पूछो ना है कैसी मेरी मा एक सचे दोस्त जैसी मा मेरे बदन में जान जैसी मा मिले मुझे किसमत से ऐसी मा पूछो ना है कैसी मेरी मा एक सचे दोस्त जैसी मा मेरे बदन में जान जैसी मा मिली मुझे किसमत से ऐसी मा किसमत जैसी मा एक सचे दोस्त जैसी मा एक सचे दोस्त जैसी मा मैं दिल हूँ एहसास वह मैं दिल हूँ एहसास वह मेरे दिल के पास वह मुझे किसी का डर हो कैसा मेरा तो विश्वास वह गीता और कोरान जैसी मा मिली मुझे किसमत से जैसी मा अर पुछो ना है कैसी मेरी मा एक सची दोस्त जैसी मा हुआ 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 वक्त की धारा मोड़ दो हर एक रिष्टा तोड़ दो तो जो कहे मा अर दुनिया क्या है मैं भगवान भी चौड़ दो वक्त की धारा मोड़ दो हर एक रिष्टा तोड़ दो तो जो कहे मा दुनिया क्या है मैं भगवान भी चौड़ दो मुझको धरम इमान जैसी मा मिले मुझे पिसमत से ऐसी मा पूछो ना है कैसी मेरी मा एक सचे दोस्त जैसी मा मेरे बदन में जान जैसी मा मिले मुझे पिसमत से ऐसी मा हेलो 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 आप यहां क्या कर रहे है क्या देख रहे है वहां पर कुछ तो बोली नहीं क्या हो रहा है कल मुझे एक बहुत बड़े तांतरिक बाबा मिले थे काला भुजंग उन्होंने मुझे पेरु दिया और कहा कि राद भर इस पेरु को आप तक ही नीचे रखिये और सो जाईये और सबेरे पेरु को हॉल में रखिये इन दोनों लड़कों में से जो लड़का इस पेरु को खाएगा वही तुमारा असली बेटा होगा इसलिए मैं पेरु को टेबल पर रखकर नजर लगाए बैटाओं कि पेरु कौन खाता है सुरेन यान नरेन अच्छा पेरु का गया का भागी जा रहे आप का यह वह पेरु तुम खा रहे हो यह पेरु बहुत पसंद है मैं बच्पन में तोटे के मुझे चीन के पेरु खा लिया करता था मुबारेक हो आपको आपका बेटा मिल गया ओ बेटा अच्छा आज टेंडर की आखरी तारीक है और तुम लोगों ने अभी तक यह पेपर्स तयार ही नहीं किये अब कौन इसे तयार है डाड मैंने आपकी 20 साल की प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है आप अंदर चलिए आप अंदर चलिए आता हूं आता हूं यार इतना खुश क्यूं नजर आ रहा है कि नया टोटका निकाला है क्या डाड ये टोटका और जाजु टोना पुराना हो गया है आपको अपने बेटे से मतलव है ना पहले मुझे यह बता कि यह डी एन ए होता क्या अपके तूख लेते हैं बेटे के मुझे तूख लेते इसे पता चल जाते कि बेटा उस बापका है और नहीं इसमें बहुत लफटा है नजी कोई लफटा निया मैंने कोट में काम करने वाले आदम को पटा लिया एक डॉक्तर से बीबात कर ली पच्छी हजार इसको दो पच्छी हजार उसको दो पंद्रा में बेटा घर लेकिन कोई खत्रा तो नहीं डाड ने आपका बेटा हूं मैं कोई खत्रे में डाल सकता हूँ नहीं ना तेर ला यह पचास अर। पचास हजार पचास हजार में आपको अपने खानदान का वारिस मिल रहा है ये ले पचास हजार और ये देस हजार तू अपने लिए रख ले मुझे पैसों किया सुक्राइब आप रख लीजिए शायद कोई और मांगने वाला आजाए मेरे लिए इतना ही काफी है तेन्यू आँजर मेरी तरफ से पूरे स्ताफ को छे महिने का बोनस हा बोनस बोनस हां हमारा दियनी टेस्ट करवाना चाहते हैं औरısı मैठ थैसblesने तो चाहिए तूख थूख के त्यार कों जुद स्था करना चाहते हैं एक मां से उसके बच्चे चीनना चाहते आप मुझे आप से यह उमीद नहीं थी डैट मैं अभी जाके मां को बताता हूँ और जब मां को बता चलेगा तो वो किसी नजदीक के खुव में जाके चलांग बार देगी चाब और आप आप विद्वा हो जाएंगे ठैट विद्वा रंडवा रंडवा मैं अभी जाके मां को बताता हूँ यह रुख जा रुख जा यह ले दस हजार रुपए मैं किसी के फैक में पैसे नहीं लेता यह तो नारेंके है मैनेजर साब गुड इवनिंग गुड इवनिंग मैनेजर साब आप तैडी के थपड का बुरा मत मानने प्लीज वो बड़े अच्छे आदमी पर वो क्या है ना पिछले 20 साथ से हम दोनों की उल्जहन में उल्जहन में और इसी उल्जहन के वज़े से आपने अपनी बेटी की अपनी बेटी की शादी के लिए जो लोन मांगा था वो सांक्षिन नहीं हुआ पर आप फिकर मत किजिए यह रहे तेड़ लाक रुपए और आप समझे आपका लोन सांक्षिन होई और अपनी बेटी की शादी धूम नाम से किजएगा और हमको बोला लेना जरूर मैं आप अब किस मूँ से शुक्रियादा करो अरे नहीं मेरे कोई बात नहीं नहीं प्रब्रब्ल एक पूड़े खुमसर्ट मगरमच के मूँ में एक चिडिया आ गई हो आए तेरी पलपले आते सदाए पगा मैं आपकर और उसकी बेटी किरन को लाने एरपोर्ट जाना है इसको अदि आपना डर के मर गई होती हो अपर वह भी खुद शुकी करके कि कर देकिए थे रूना पन कर दिवाना पन कर दिवाना पन कर दिवाना पन कर दिवाना पन Ah Oh baby Don't break my heart Oh baby तो पिस्ट मॉइब लोग नमस्ते अंकल अरे बेशरम ममाली एक तो दूसरे के घर में जाकता है उपर से नमस्ते अंकल बोलता है कुणattend-बाद यह क्या है फेरो आडేक तो चुपके चुपके शिगरेट पीरेट ओफर से चरिब लोगों के घर में ज़ाते ओ mainly अब समझ में आगया यह सब तुमारी परवरिश का नतिजा है अहां तुमारी यह नेहीं माफ कीजिए यह मेरी नहीं आपकी परवरिष का नतीजा होगा और होगा नहीं बलके हैं आप सिद्ध पीते हैं इन्हों ने भी शुड़ो कर दिया क्यों इतनी अची मा के बच्चे होकर आइसी भी होता हरकते करते हो क्या बोलता है मैं मिसाल दे रहा हूं अफ त्याम क्यों हाओ ह् यह रएक हरा है क्या ताइस साड़े दस साड़ेधस ये था नियदी आंपक निया चाइन लआ करतेगा हुद को क्या हुआ इतनी चिलम चिली कर रहयो क्या किया है मेरे बेटों ने आप लोगों को तो बात का बतंगड बनाने के आदत सी हो गई है सारा घर सर पर उठा लेते हो अब बोला ने चुप क्यों सुमान तुझे पता रहे इन बदमाशों क्या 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 क भी तुम दोनोंने सच बता हुआ है थेक थिंदे उन बदमाशों को छोर दिया है तो तो तुम भगवान की गसम खा के बोलो तुम ने जवानी में इस अरकत की था कि निए फिर था मैं ऑगवान की छोर्द हाँ तो दूसरे की आवलाद घर में गुज़ गई है साथ में यह भीकारी मेजर भी आ गया सुधाकर ay sonory सुधाकर था सार्य लेकिन साथ में किरन बेटी भी आने वाले थी ने वित अक्ति बाद नहीं भावी तो रहें से वा और बच्चों में नहीं नहीं लिकिन साथ क्यों ने याई इसलिए तुछ एयर Critter ना देख कोई परेशानी नहीं है कहीं कोई परेशानी नहीं है यह परेशानी तुन्हें खुद मोले रखी है अरे भया जब आभी ने बच्चों को अपना लिया है तो तुझे अपनाने में क्या तकलीफ है अर्गीज नहीं मैं यह जान कर रहूंगा कि दोनों में से मेरा बेटा कौन सा है यही जिद्ध तुझे जिंदगी से दूर ले जा रही है तुम्हारे बिजनेस से तुम्हें अलग कर रही है यार सुधाकर बिजनेस से तो मेरा मन हटते ही जा रहा है यही हा रहा न तो जिस दिन तुझे तुम मैं फिर उसी टॉपिक पर आ गया सुरी सुद्याकर सुरी अब यह बता कि किरन बेटी के बारे में क्या सोचा है तुने तुम यह भी भूल गें है यह उसे स्टड फर्म खुर्वाकर दिया है ओ वो पी पी पिपी पैरी करी का कोट्ट किया है कर्क क्लंडन से फोस्ट आए है कि कि खर फोलब दोड़ा होगा है कर दो कर दो को को है उड़े कर दो दो कर दो कर दो जू मैं हम तो कर त bara कर दो कर दो है, कि अ कर दोस ऐसर कम भीrit नहीं 우리 दोना कर दो बूड़ेinkट हाई यो लगा ये जाहाँ हाफी लगा ये आना आई है परोस में दर्गी की अंचान सी सरक बेभी कलती है लगती है तुफान सी बहकी बहकी वो नजर बढ़ती है जब धी इधर ऐसा होता है असर जाती है ये जान लगी अरे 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 चूपिये का पड़ा माची दिखागा दोगो को मापा पड़ेगा फटा है रपा ये जान हाँ है रपा ये जान हाँ आई है पड़ोस में लटकी ते कलार सी उसकी तोहल एकना जैसे हो कलवार सी पड़ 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 चटके साथा कारो पार वेखे ओनू बार बार तुमक ठुमक ठुमक डप चले कलियों विछ बादार दी चटके साथा कारो पार वेखे ओनू बार वार तुमक ठुमक ठुमक जात चले कलियों विछ बादार दी कर दो कर दो कर दो कर दो बस एक जहलक और गिरी बिजने आ हम हो गए बेसुबा एक पल मिले और होए पूजुदा मिला है खुदा एक खुदा लब लब लबो मिलते ही नजरें ये सांसे रुए तमसा गया के चाहां देखा कसम से फुच्छे हे रासी मूनम काजू चंद्रमा चंद्रमा आई है पड़ोस में लड़की के अचांसी सरकुंपे मी दलती है लगती है तुफान सी बैकी बैकी वो नजर पड़ती है जब दी इधर ऐसा होता है असर जाती है ये जान है ये जान होता है ये जान है आफ ये लान दी जान है ये झारा के ये जान है ये वो रान है हम ये जान है चंड़्योख वो वो मैं मैं वेरी वेरी सॉर्य आने में देर हो गया है इन गोड़े गोड़ियों को बारे मुझे बहुत कुछ मानुँ मैं लिकिन ये मेरा काम नहीं है ये किलन में शाप काम है कच्छा उठागा हाई अभी आती होगी तुफान बेल की तरह हावा में उड़ती हुई यही आपको पताएगे यह कोड़े किस खानदान से तालक रहते हैं वहीं बताइंगे आपको कच्रा उठाके कच्रा उठाके ये अपने कलाम है कच्रा उठाके क्यों क on बाइसी ही ये यही एesar partisan के कि युक्रेण मेडम का पड़े आधी होगी कच्रा मिस्स किरन, हमें एक उम्दा नसल का घोड़ा खरेता है यह देखे, यह एक बहतरी नसल का घोड़ा है इसका नाम है बादर बादर इसका खानदान क्या है? आप से उचा, कच्रा उठाए जोनी माफ कीजे, मैं बदाती हुआ आपने महारान अप्रदाप का नाम तो सुना होगा यह उनका एक घोड़ा था चेतक यह यह उसी चेतक के पोते का पोता है आप में ग्रांसन अप चेतक चेतक हवास से बाद रहे करता था यह बादलू सबाद करता है इस पर बैठ जाएए घंटों और काम मिंटों में इसे रेस में दोड़ाईए आखे बंतर लिए यह गोड़ा जीत की मंदिल पर होगा ठीक है हमने इसे खरीदा आप इसे हमारे नाम पर बुक कर दी क्रेंट थैंक्यू जाहिए अपने नाम लिखवाई यह कचरा उठा के कर्दूप के कॉ अदinky में देखनी का अरे रे मैं उठा लुगा आड़ी और यह गोड़ा कौन लाया यू मीडד मायला आ का एक साब से खरीदा था और इसे बेचना अया हूँ और आप सीतोर पेरम एज़ी और मैं इसके अांखे Sorry sir,श्री यह किसी मामली खांदान का घोडा लगता है आपने कैसे जा लिया सर्,में घोडे पर हाथ रखकर बता सकती हूँ कि यह किस खांदान से है इसकी आदते हर्कते देखकर पहचान सकती हूँ कि यह किस नसल से होगा सुनमो Ja जी तुम सुधाकर की बेटी हो ना जी मगर आप मैं मैं महेश महेश अंकर करेक्ट क्या बहुदा बात कर रहे हो महेश यह नमूंकिन है तकाय तु सुठया गया है खुद तो बनाम हो गई और साथ मेरा भी अपने घर आना जना बंद करवाएगा कुछ नहीं होगा दोस्त किसी को कुछ नहीं पता चलेगा यार तु मेरे दिल का दर्द नहीं समझ सकता मैं बहुत दुख्य हूं दोस्त पिछले 20 सालों से सुलत्य अंगारों पर करवटे बदल रहा हूं मुझे तेरी बेटी की मदद लेने दे बोलो बेटी कर सकती हो ना इंपॉसिबल अंकल ये तो हो ये नहीं सकता वही बात तो मैं कहना हूं बेटी तू बीच में मत बोल बेटी एक दुख्यारे बाप का दुख दूर कर दे पिछले 20 साल से तुम्हारी ये 20 साल की दुखबरी कहानी पिछ अच तक किसी ने इस ढंक से कियानी होगा और फ्रैंकली मुझे भी नहीं लगता मैं कामयाब हो पाऊंगी अंकल चाहे कर लेते हैं अंकल मैं इस काम इस एक्सपेरिमेंट में कामयाब हो गई ना तो कमाल हो जाएगा कमाल क्या पूर वर्ल्ल में तुम्हशूर हो जाएगि guineas bag में तेरा नाम आ जाएगा मेरो बहिया guineas bag नहीं guineas book में अच्छा वही वही guineas book तो बेटी करोगी नहीं हो या काम पर लेकिन इसमें काफी time लगी थोडी study करने पड़ेगी थोड़ा सोचना पड़ेगा अरे जो जी में आया वो करो लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि अपने इस राज का पता मेरी पत्मी और दोनों बच्चों को बिलकुल नहीं होना चाहिए और हाँ दूसरा साल आओ मेजर उसको तो भनक तक नहीं आनी चाहिए बड़ी खतरनाक चीज है अंकिल वो आप मुझ पर छोड़ दीजिया लेकिन इस काम के लिए कम से कम दो महीने तक मुझे आपके घर में रहना पड़ेगा अपके घर में लेकिन तू आएगे कैसे अंतलब तो आएंटरी कैसे होगी आरे महेज दोस दोस के काम आए गार रियां वो मैं समल लूंगा आहाहां थैंक्यू पीटीया थैंक्यू कि यह नरें कि यह बात थी नहीं कौन सी बात मेरे भाई अरे वह कल वाली स्कुर्ट वाली अरे क्या लड़की थी यार वह ऐसा लगना था जन्नत की कोई पड़ी नीचे आगई स्कुर्ट पहन गई उसके बाल देखे थे बाल बाल ऐसे ऐसे रेशम के तर हवा में लहरा रहे अबे और उसके आंके झाग तो ने तो पीछे से देखा था ये तुझे आंकि और मुस्कुराइट कब दिखाए दी कर बादें यूद फ्रसा पॉइं और जो से पेटगे से स्चरसा यह बहु कर दो तो लोग कर आके बहुत यद्लोगे बच्पन से यह कि बातरू में पौर अब बेहुदा लोगो अब तुम बड़े हो चुके हो बच्पन की आधते हैं छोड़ो हमको दो ही लगता कि हम बड़े हो गए डाड़ी अजीब ब्योकूब लड़के अरे तो शादी का क्या करोगे एक ही लड़की से कर लेगे कितनी देर करती यार मैं तुमारे इंतदार में छह गंटे से टैल रहा हूँ अरे यार मैं तो सरी outta पर आया हूँ या लेकिन मैं वैचीन धना दाना राद से इस मारvious सब याद हैना क्या करना है अय सब मानू मैं चला आज अचल चला चला time ये खिरन है ना रिपाफ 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 नमस्ते आंटी जी तिरे बेटी तु कितनी बड़ी हो गई है इतनी सिथी जब तुझे देखा था भाई साफ आप भी कमाल करते हैं लंडन से आये चार दिन हुए है आपको और आज पुर्सत मिलिया हमारे यह आने की भावी लंडन तो मैं आता जाता रहता हूं जैसे लोग तरकारी लेनी जाते हैं उसी तरह मैं लंडन आना जाना लगा रहता है चाहर दिन यहां तो चाहर दिन वहां, अब देखे न, इस बार कुछ जारे दिन लग गए है, अपने बेटी को जो साथ लाना था, अब यहां आया हूँ, तो वापस वहां काम निकला है, इसलिए मुझे आज ही जाना पड़ रहा है, आज? तो फिर किरन? बस यही प्रॉब्ल किरन, यह मेरे भाई साब है, मैं रशो आंके, जीतनी रहो बेटी, साल आई मेजर, जासुस की तरह हर जगे पहुंच जाता है, और जब सुमन उसे भाई साब कहती है, तो आइसा लगता है, साब को भाई बोल रही है, यह सुदागर भाई की बेटी है, मेजर साब, कैसे हैं आप कैसे हैं, बास मेरवानी, वो नरेंदर सुन्दर कहा है, बेटा सुरेन, बेटा नरेंद, तु इतनी सी थी और यह इतने बड़े-बड़े थी, हाँ, अब तो काफी बड़े हो गया है, हाँ पुच्छ वाइट कर गाते हैं वहाँ वहाँ क्या खड़े भटी आंको से यहाँ देख रहे हो इद्रों सुझार कर अंकर उंके पहरे चुओ सुझार अंकर यहां है नरे यहां यह किरन और यह नरेंद्र यह सुरेंद्र अरे रामु काका दिनु काका कहा हो तुम सब लोग जी मालकिन देखो इनका सामान उपर के कमरे में रखो जा जी अच्छा मैश मेरी फ्लाइट के टाइम होगा मैं निकलता हूं अच्छा बावी नमस्ते मैं चलता हूं बाई बेटा बाई अंकल आप हमेशा ऐसे ही पहले सुनकर फिर होटो पर लगा कर सिक्रेट पीते हैं यह मेरी वर्सों के आदत है इंपोर्टन पॉइंट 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 बाप से महने भर का टैक्स वसूल करने आता है यहलो दस हजार महने का टैक्स इक हजार रुपया और मेरी तरफ से लेकिन नरेन को छुपा कर लेकिन नरेन से चुपा के क्यों डैट अरे मैं तुछ से जादा प्यार करता हो न बेटे तुमेरा है अरे मेरे घर आने का चिराग है तुमेरा असली बेटा है आप गारे शटेकरर मेरे लाल असे जिस्टर पर साइन करो । या डाएड बड़ी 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 बाप बेटे की प्यार Ctrl कि पर हर महिने मुझसे सगर करने के लिए जभले कि दूब प्यार महवबद को मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं किसी सावकार से प्यार उधार मांग रहा हूं यह इंकम टैक्स का मामला है वैसे मेरा सब वाइट है ब्लैक नहीं आप लैक तो एक ही चीज़ है आपके पस कलर्ट है या या आप टॉल डार्क एंड हैंडसम कमान साइड हुआ है ओके बाइड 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 आए कि रान ओ मेरे आखों के नूर आओ यह ले तेरे दस हजार ओ तैंक यू डाड और यह एक हजार मेरी तरफ से लेकिन यह बात सुरेन को नहीं बता रहा है बेलकुल नहीं लेकिन क्यूं क्यूंकि तुही मेरे वांश का असली असली बेटा है और आप ही मेरे असली डाड है यह तेरे मेरे आपस का मामला है बिलकुल डाड बचन तोड़ दूगा लेके जान नहीं दूगा यह मतलों जान दे दूगा बचन नहीं तोड़ूँगा थैंक यू साइन एक राइटी और एक लेफ्टी वाई डाड बाइड अंकल एक बात समझ में नहीं आते हैं पुछो बेटी आप इन दोनों के सिगनिचर इस रिजिस्टर पर क्यों लेते हैं बेटों का खाच इंकम टाइस के कौन से खाते में दिखाना पड़ता है मुझे नहीं लगता आपको इसे कुछ फाइदा होगा बहुत फाइदा होगा बेटी बहुत फाइदा होगा जिस दीन मुझे इस बात का पत्ता चल जाएगा कि दोनों में से मेरा बेटा कौन है वो दिन उस फटीचर मेजर का इस घर में आखरी दिन होगा मैं उसे धक्के मार मार कर बाहर निकाल दूंगा और निकालने से पहले उसे पाई-पाई का हिस आप दिखाऊंगा कि बच्पन से लेकर जवानी तक मैंने उसके बेटे के ऊपर और उसके ऊपर क्या-क्या खर्च किया है और वो सारा खर्चा मैं सूत के साथ वसुल करूंगा चाहिए अंकल आप भी लेटी है क्यों आपने एक बात नोटिस की है क्या नरेन भी लेटी है वो भी लेफ्ट हैंड से ही लिखता है इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब बाप की आदत बेटी में है नरेन आपका बेटा क्या है हो सकता है उसको भी हजाव रुपए जादा दिया और कहा है सुरेन से मत कहना अभे नहीं यार तो कहता हूं हम दोनों डैडी को मिल कैसा मसक आपको तो वैसे कम पैसे मिलते ना फिर उसमें बुलाने वाली बात करता है अगर मैं तुम लोगों पैसे नहीं दूँगा तैसे लेगे अपने बच्छों का पेट खाली रख रहा हूं कि जेप खाली रखा हूं देखा एक यह और एक वो है यार यार लगता नहीं के दो सो कम है थोड़े हाँ बहु यह कहने वाला था नहीं मुझको तो बिल्कुल ठीक है बलकर तो जुरू बहुत और चाहिए हाँ चूते मेरे काम कर ना जी करूंगा ना कि मैंने प्रोविदे वापिस हाँ आप और अखिए मत किया मेरे सामने उक्या हुआ है शीचू रहे है यार अज़ हुआ अधर फुरूंग वो देखें है अधर यह तो उल्टे हाथ से लिख रहे है तुने का बेटे में बाप की आदत होती है यह उल्टे हाथ से लिखता हूं यह तो क्या यह मेर तुम दोनों के दो दो बाप है तुमको यही सिखाया है किसी के घड़ में जाको उसको चिहाने के लिए नमस्ते बोलो आए मैं देखनूंगा एक एको देखनूंगा हमने भी देखा है तुम दोनों पर भड़क क्यों रहते हैं अलुको नमस्ते करने के लिए और वो खाब खाब अरी जाओ जाओ मैं नहीं मांती कोई नमस्ते कहने से भड़कता है क्या च्षज यह बात है तुम जागे नमस्ते मिलियो ना लायक चुरेल बुड़ी कुसलर की भगवान करे तेड़े जवानी में बाल सपे दो जावे कल साम तक में सभी तांत गिर जावे चोड़ो ना अंकल बच्ची है आप हट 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 क्या है आलू की सब्जी आलू की सब्जी क्या है मुझे चिकन चाहिए मुझे भी आलू की सब्जी चाहिए मुझे रोटी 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 मैं रोटी भाऊंगा देता अंकल रोटी खा रहे और निरेन भी पूरी देना है मुझे पूरी चाहिए मुझे रायता दो इदेगंड है मुझे विश्री रायता चाहिए आदे आप लोग खाना नहीं खा रहें लग deal सी नहीं आता हमारी तो आड़ी चलती निए न यह लो आ गया वारा सटार्टर कमाल करते है यह इतंवे फ़ी मेरे हाथ से पहला निवाला जब द क नहीं लेंगे हां आ इनके गले से नहीं यह बेल्कुल क्या हुआ बेटी यह दोनों कितने लखी हैं अंटी इनके लिए आप हैं जब मैं छोटी सी थी कुछ पांच-छे साल की तब मैं भी इसी तरह मां की कोट में बैठकर खाया करती थी लेकिन मेरे नसीब में मां का सुप नहीं था मौत ने मां को मुझसे चीन लिया उसके बाद की सारी जिंदगी है भाकी कोट के बगेर ही गजार दी ऐसा क्यों कहती हो तुम मैं हूँ न देखो आज से तुम मुझे मां समझ कर मेरे हाद से पहला निवाला खाया करो ओके आजा लो क्या कर रहे हो तुम पागल लो यह क्या शरा रहती तुम लोगों की किराइन यह क्या बंतमीजी है तुम दोनों की एक बिन मा की बच्चे के साथ ऐसा सुलुक किया जाता है खामखार रूला दिया ना उससे अरे मां हम तो उसको हसाने की कोशिश कर रहे थे वो खामखार हो पड़ी अब हमें क्या मालूं कि उसका दिल इतना चोटा है वो मुझे नहीं मालूं जा जाकर माफी मांगो उससे तब तक मैं तुम दोनों से बात नहीं करूंगी खाना गर्मा करें तुम्हारे लिए यह आपका है नहीं बाड़े में लिया था ना बाई सुरें मुझे नहीं लटता के आज हमको डिनर मिलने वाला है नहीं मिलने वाला है इसलिए आप हमको माफ कर दीजे यह खाना खाईए और हमें भी खाने दीजे मुझे भूक नहीं है हम र्म यार बच्टों की तरह बाथ-बाथ पर ऊपना दॉड़ जाती तरह है है वह उपर से रभी पड़ती है आप च्छोड़ा जाओ न अश्ब ज़ल्दी से खाना खालो बहुत उच्छा खाना बना यह लखाओ अरे भाई तुम भी आरे बच्ची को बच्चों की तरा मनाते हो देखो बच्चों को मनाने के दो तरीक है या तो उनको लोरी होरी सुना दो या फिर या तो दूद पिलाए चाता है क्यो मैं तो लोग ना जाता है या इन वोट आरे पीज तप्ले खराब कर देगा ऐसे ने कर देगा जंदी वाल अरे वीलियो दोजी के लो आज तो हमारी दोस्ती हुई है क्यों यारे आज हम दो से तीरों है और हमारी दोस्ती का ट्राइंगर गलागा आज पांतर चेस अब खाने का ओर जल्दी दीजे मैं फ्रेश होकर आती हूँ यारे फ्रेश अटा दी भी नहीं है और रहा जला दी है सिरे पिला, सिरे पिला, कमार सारी, सारी येस हलो हलो अंकल, मैं खिरन बोल रही हूँ बोलो बेटी, क्या बात है? अंकल एक बहुत बड़ी खुशकबरी है क्या? आपचे स्टाइल में सिगर्ट सुनकर सुलगाते है न अंकल ठीक उसी स्टाइल में अंकल सुरेन ने सिगर्ट सुलगाई क्या? और मेरे सामने पी रहा है अंकल फिर वह ही मेरा बेटा है क्योंकि बाप की नकल सिर्फ बेटा ही कर सकता है क्या सकता ही मुझे मेरा बेटा मिल गया कैसे? नहीं बतावगा नहीं तो नजर लग जाएंगे पहले मैं 21 तिर्फ स्थानों का दर्शन करूंगा और आने के बाद कि मेरा बेटा कोन सा है मैं जा रहा हूं आज आभी इसी वक्त जा रहा हूँ मैं भी आऊ तीरतस्तान पे नहीं, आप तीरतस्तान मत आईये आप प्रस्तान करिये अपने बेटे नरेन को लेकर यहां से दफा हो जाईये क्यों? क्योंकि मेरा बेटा सुरेन है अरे, मैंने बोल दिया, राज बोल दिया आपना बोरिया विस्तर उठा के चले जाओ, बहुत थाप दिया तुमने येस अंकर, नरे ने भी उसी स्टाइल में सिग्रेट सुल गाई वाट? टिकेट कब का बुक का रहा हूँ गेट लास्ट नराज क्यों होते हो यार तुम्हारा बेटा तुम्हें मिल गया, इसी खुशी में चलो आज एक सिग्रेट से तुम भी सिग्रेट पीते हो कभी-कभी खुशी के घं में पी लिया करता हूँ हाँ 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 सही है सेम स्टाइल बच्पन से ओ माई काँ अंकल मामला कुछ कड़बड है कड़बड किसने कड़बड की अंकल आप समझ नहीं रहे हैं क्या कहीं ऐसा तो नहीं क्या आँटी ने दो दो बच्चों को जनम दिया हो क्या कहती हो पहले अस्पताल वालों ने दोनों बच्चों को mix-up कर दिया अब तुम दोनों बच्चों के माबाप को mix-up कर रही हो मैं तुमसे बहुत उमीद लगाए बैटा था लेकिन आज तुमने मुझे निराश कर दिया अब तो लगता इस जनम में मुझे मेरा बेटा ही नहीं मिलेगा हाथ patience अंकल मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आपको आपका बेटा मिल जाए वैसे दूसरा रास्ता भी है मेरे पास कौन सा दूसरा रास्ता अंकल मैं major uncle और उनकी पत्नी की आदतें उनकी बेटें से मिलेंगी major की बीवी तो अस्पताल में ही चल बसी अब मैं उसके आत्मा को तो नहीं ला सकता अंकल मैं मेजर अंकल के तरीब जाकर खुद जान लूँगी कि उनकी पत्नी की कौन-कौन सी खासा देते थे जल्दी कर बेटी मैं सालों से तडप रहा हूं जल्दी से चानबीन कर और बता दे ताकि मैं उस फटीचर मेजर और उसके बेटे को धक्के मार कर निकाल दूँ लेड़ी से जंटलमन यह जो खोड़ा आप देख रहे हैं कसरा उठाके जानते हैं किस खांदान से जान है तुभी कैसे आरे मुझसे पूछे मुझसे पूछे किस खांदान से है बीट में मत बोले इसके दादा जी पता है कौन थे पुझडाको माराज गबर सिंग थे हाँ क्या गबर सिंग सोले ने देखी सोले ने देखिए आप लोगों लेग वह जो डर गया वो मर गया बहुत साल पहले की बात है जब डाक्तर गबर सिंग आपने शादी के लिए बाराद देकर डाकन पुतलन देदीग बाच्छे पुलन देवी पुलन देवी होतकती है पुलन देवी ने हो सकती है पुराने पुतले बात को समझा करो कचरा उठागे तो गबर सिंग शादी के लिए पुतलन देवी के घर गये जब पुतलन देवी और गबर सिंग साथ फेरे ले रहे थे तो गबर सिंग का घोड़ा पु इसी का नतिजा है ये ये क्या हो रहा है जॉनी मुझसे पुचरत गोड़े की नसल क्या है मैं इसे बंडल मारा था उठा अपना कचोर भागा के माफ कीजिए ये गोड़ा नहीं घोड़ी है और कोई उचे नसल की भी नहीं है इसका मालिक दरिया के नारे बच्चों को इस पर बिठा कर घुमाने का धंदा करता था और जब ये उसके काम की नहीं रही तो लावा रिज बना कर छोड़ दिया ये जत्मी थी मैं इसे अपने साथ ले आई इसकी देखभाल की, मरहम पट्टी की और इसे अपने पास ही रख लिया मैं अभी आई अभी कुछ देर में आजाएगी इसकी दुखभारी कहाने सुनकर आप लोगों को जोड़न नहीं आया मुझे तो आप लोगों को देख रहा था आपको पता है ये नहीं जब आप लोगों को पता नहीं के घोड़ी क्या है घोड़ा क्या है तो घोड़ा करें में क्यों आते हैं लुब्ड़े खरी दिये मुर्गी खरी दिये कुता खरी दिये घदा घर दिये ऐसे ही ताजूब हो रहा है देखो न एक लावारीज घोड़े पर रहम खाकर तुम उसे अपने साथ उठा लाई और बरसों पहले एक माने एक लावार इस बच्चे को उस पर रहम खाकर अपने घर लाई उसे दूद पिलाया उसे पालपोस के बढ़ा किया उस बच्चे को तुम घर से निकालने का प्लान बना रही हो मैं मैं कुछ समझी नहीं आंकर वेटा बनी की कुश्ची मत करो मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूं कि तुम उस घर में क्यों आई हो तुम्हें मैश लेकर आया है तुम सुरेंदर और नरेंदर में से किसी एक को गयर की अवलाद साबित करके उस घर से निकालने आई हूं नहीं आंकर मैं तो एक एक्सपेरमेंट एक प्रयोग कर रही हूं तालीम जानवरों की हासिल कियो तजरूबा इंसानों पर कर रही हो अवल तो इसे हो नहीं सकता और अगर हो गया तो बहुत शुरत मिलेगी तुमको सारी दुनिया में तुम्हारा नाम हो जाएगा लेकिन उस नाम का अंजाम क्या होगा कभी सोचा है तुमने वह बसा बसा एक खर उचड़ जाएगा वो माँ जोन दोनों बच्चों को अपनी अउलाद समझती अपना दिल समझती है तुस्मा का दिल तोट जाएगा तुस्मा का डिल टूट जाएगा और वह दोनों बच्चे जो एक दूसरे कॉपना भाई समझते है जिनकी रुशे प्यार के धागे से बन दिएँं तो आगा तूट जाएगा अरे जब इस दिनिया का बनाने वाला उन दोनों को मिलाना चाहता तो तुम अलग करने वाली कौन होती हो अगर वो उनको अलग करना चाहता तो पाइदाश की देने बच्चे के मागो मौत क्यूं देता वह एक्सिज़न क्यों होता वह स्पिटल में क्यों लगती वो नफ्स क्यों मर जाती इसलिए कि उद्रत का बनाने वाला चाहता था कि वो दो बच्चे एक ही मा के दामन में रहे तो फिर तुम उन बच्चों को उसमा के दामन से लगकाने वाली कौन होती हो अंकर क्या है चाहे मेरे लिए हाँ श्यूह इससे पहले तुम मेरे लिए कभी चाहाया करने यहिं इस से पहले आपने भी तो मुझे एतनी अच्छी शिक्षा नहीं दी Seconds आपकी शिक्राने मेरे जिनलगी का दण ही बदल दिया है थैंक्यू activist इमा चंकर, I love you, I love you too. जाए तो तूटीवी छटों और पेड़ों की नीचे रहते हैं, वो इन बूंदों से नहीं बचबाते, अगर चाहें तो भी. पर तुम दोनों अमीरी गरीबी की बाते क्यों करे हो? मैं तो बस इतना जानती हूं कि तुम दोनों दिल के बहुत अमीर हो. कि अपने घर चली जाएगी तो मुझे मेरा मतलब है हम दूनों को ऐसा नहीं लगे कोई बहुत कीम्ती चीज अपने घर से चली गई हो मिस्स नहीं करेंगे उसे क्या हम रह पाएंगे उसके बिना इसलिए तो पिछले आदे घंटे से सोच रहा है और सिग्रेट पे सिग्रेट फूखे जा रहा है क्यों कि दूख नहीं होगा अब एक घंचक्कर दुख तो उसको होता जो अपने घर से बहुत दूर चले जाए कि जाएगी भी तो सिरफ दो महले दूर जाएगी और वो भी अपने घर और फिर सुदागर अंकल डैडी के कितने अच्छे दोस्ता है एक नहीं जब जी चाहा जाके किरन से मिल लेंगे आमका परिशान हो रभ देख चुप-चाप सोजा यार बात होती नहीं पतना गलाते बै विखिन कल की सोच अर कल को उसके शादी हो जाएगी वो सुधाकर अंकल के घर से अपने पती के घर चली जाएगी तब क्या करें कि भी अरे यार शादी करी कि पती को अपना दोस्त बना लेंगे और जब जी अगल पढ़र पहुँछ जा दोस गाना के लिए हुम हाई । अब क्या है यार देख रूने का कि उसके पती से दोस्थी दोस्थी कर ले तो जब दोस्थी इसके सों भाई ठीक नहीं होगा वह सोचना चाहिए भाई इस बाई है तभाई है अमाद के सिर्ट और मुझे खर्राटि लीजे भाई साब यह लिजे यह पूरिया है अर्याप खाईे तो अब कुछ खाई नहीं रहें और यह गाजर का हल्वा रखा है और वहां समों से रखे हैं शुरू की जलो समान जल्दी से नाष्टा दो मुझे एक जरूरी मिटिंग में जाना है यह उबला हुआ अंड़ा आपका नाष्टा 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 अरे वाह जो आदमी दिन रात मेनत करता है इस घर का मालिक है उसके नाष्टे में सिर्फ एक उबला हुआ अंड़ा और जो आदमी 20 साल से इस घर में खा रहा है उसके प्लेट में पूरे मुहले का नाष्टा वह इसलिए भाई साब कि उपर वाले ने दौलत और खाने का मुक आउमा अपर वालेगा हुद मुछ रहा है अमिकोर डौ्टर ने जादा क्वाने से मना किया है एंअपकी तो डाइटिंग चल रही है ना मेरी डाइटिंग चल रही है और इनकी खाने से फाईटिं चल रही है वाहर में कई नास्टा अरे सूनिये on तूद पी कर तो जाएए अच्छा रहे काया कि गूड मॉर्णिंग मैं बहुत बड़े डिलिंग के लिए जा रहा था तुन्हें चीक मार के सत्या नास कर दिया एक ग्लास पानी पी कर जाएए सब ठीक हो जाएगा अरे पानी पीने से क्या होगा अब शकुन तल जाएगा ली अबी तल जाए अबी आवी ने पी ली जै अब शकुन तल गया थे ओउष पांग से आथय ही आधर अरे क्षिच मांव अब तो हने वाले काम भी नहीं होगा ने आधरerved दा मिने तुन्हेरा हो घाइव pan या ययाची करशीय याचीश करशी करशी आपनी जी कोस्य को को मिला कर देखो हो सकता इनकी जीकों में तुम तुमारा बेटा मिल जाए सुमान यहां मेजा मुझे छेड़ता रहता है मैं इसका मैडर करता आप चाहिए आपको दे रहें आप चाहिए यह लीजी यह लीजी फिर पानी प्योंगा तो पैट फट जाएगा है न तो यह न नि कमाल करते हो तुम लोग अब यही रुपा मैं गर्मा गरम नाश्टा लेकर आती हूँ अच्छी ए बैटी मैंने तुझे लोगों की जिंदगी में जागने को कहा था इनके साथ छीखने को नहीं कहा था आउंटी जी मैं अभी आपके साथ किचिन में चलती हूँ है उन दोन दूरी रहा करो नहीं नहीं आउंटी जी वो दोनों तो बहुत अच्छे हैं आज तक मुझे जिंदगी में हसी खुशी के साथ जीने का कोई धंगी नहीं आता था लेकिन इन दोनों के साथ रहकर मैंने यह भी सीख लिया है तो फिर ऐसी ऐसी खुशी के साथ इस घर में तो फिर यह बताओ कि मेरे राम लक्षमन में से तुम्हे जादा कौन अच्छा लगता है। दोनों बहुत ही अच्छी हैं। चुनना बड़ा मुश्किल है। अच्छा। देख यह चुनना तेरा प्रॉब्लम है। मुझे तो बस बहु चाहिए। तनहा मैं अकी जी रही थी सुबहा तक। मुझे एहसास चिसका कुछ भी नहीं था सुबहा तक। नहीं इस सुनी मुल में कोई नहीं था सुबहा तक। नगमा होटों भी मेरी कुई नहीं था सुबहा तक। कुई है पकी जो साय संग होता है। नमत से मेरी लिपटता है। खामोशी में कुछ कहता है। कुई है पकी जो साय संग होता है। नमत से मेरी लिपटता है। खामोशी मेरी कुछ कहता है। पहरों कटेंगे खायाबं में किसी के अब शायत। चुप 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 हम भी रहेंगे अब शायत। खिरकी से लगते राते ये कतेंगे अब शायत। नीमे हमारी दुश्मन बनेंगे अब शायत। उमन ऐसे दो दिल में जागी नहीं थी सुबहा तक। तरंग ये तन बन में उठी नहीं थी सुबहा तक। नहीं इस सुने दिल में कोई नहीं थास बहा तक। नगमा होटोबे मेरी कोई नहीं थास बहा तक। कोई है उतके जुसा असनु होता है। नगमा से भी पतता है। खामाशी ही कुछ तैराओं है। क्झाइस हुआ हुआ शायद मरवाद कहती है जिसको जवानी सदू आई है मुझे पिक महसूस होने लगा है अदू अंजानी राहे पहचानी लगने लगी है अदू पेकानी सूरत अपनी सी लगने लगी है अदू जिशता नया किसी से दिल का नहीं था सुबहा तक जुबार पर किसी का ना नहीं था सुबहा तक नहीं इस सुनी दिल में कोई नहीं था सुबहा तक कोई है तक जो साया संग होता है तामसी मी रिल टापिता है खामसी मी कुच के दाए कोई है तक जो साया संग होता है तामसी मी रिल टापिता है कि अपनोंषी इकुचे बाले आप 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 बाहँ का साहि मुझे मिल गया रो दिल की कश्टी रुकी कि नसरों से कहती है समझो जरा इंसी मुहाबबत हुए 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 बहु क्यों आपको कोई इतराज है नहीं यह इतराज की क्या बात है यह यह तो मेरे दोस्की बात अच्छी लड़किया लेकिन इतनी जल्दी किया है अभी तो उनके खेलने-कुद्ने के दिन किरन इस खर की बहु बन कर आएगी आपकी फाइल यह भगवान मैंने जिन्दगी में तुझ से कभी कुछ नहीं मांगा यह जो बेटा मांगा वो भी मेरी बीवी ने मांगा मैंने नहीं मांगा तुने एक के बजाए दो-दो बेटे दे दिये और उन्होंने मुझे सारी जिन्दगी एक उल्जन में डाल कर रख दिया है मैं उस उल्जे हुए मामले को सुल्जाने की कोशिश कर रहा हूं भगवार तो तु मेरे सामने और उल्जेने खड़ी कर रहा है देखना अभी बेटे का मामला सुल्जा नहीं तो बहु का मामला खड़ा हो गया आरे कम से कम यह तो पता चले कि मेरा बेटा काउंसा है तभी तो उसकी शादी करके अपनी बहु को घर ले आऊंगा नहीं तो पता चला किसी दूसरे के बेटी की शादी करा थी और किसी गएर की बहु मेरे घर चलिया आ रही है महेश अरे सुधाकर बिल्कुल मौके पर आ गया तुछ वेलकम कब आया लंदन से अब अब भी सीधा एरपोर्स से तेरे घरी आ रहा हूं आँ अचा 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 तो तक किरन को आपर साथ ले जाओं मैं भी यही चाहता हूं किरन बेटी देखो कौना है तुम्हारे डाड़ी याद कर रही थी कहती थी कि डाड़ी कब आएंगे मैं या बोर हो गई यह कैसे बाते कर रहा है आप अंकल मैं कब पापा को रोज रोज याद करती थी मैं यहां बहुत खुश हूं आप उल्टी ब यहां ल nějak यहां से जाने का क्राद करहें फिजऑन के बातें कर रही है जल्दी से अपना सामानला और अपने डैडी पेड़ के वा अंधां ऄर यहां भाप तो बेटी से मिला रहा हूं किरन को तयार होने के लिए चाह रही है करी उसका बाप आया है उसको ले घाने के लिए तो यह नहीं दिए खराब हो गया है आपके हाथ कि गर्मा गर्म कली बहुत दिन हो गए बना के ला कि लागे। कमाल है, उसका बाप आया इतने दिनों के बाद उसको ले जाने के लिए और तू खामका उनको मना कर रही है, बाप को बेटी से जुदा कर रही है, रहा है आपका इसमें जुदाई के कोई बात नहीं दो कदम पर घर है भाई साथ का जब भी बेटी की आद आएगी मिलने आजाया करेंगे और वैसे भी लड़की तो पराई आमानत होती है बाप को एक ना एक दिन उसकी जुदाई का गम सेहना ही पड़ता है तुम क्या अभी से बाप को बेटी की जुदाई की रियर्सल करवा रही हो तुदाकर तुझा बेड़क जा अपनी बेटी को लेकर मैं देखता हूं तुझे कौन रोपता है जा तुदाकर भाई मेजर साहब कहां थे आप अरे साहब भाई आपकी बेटी ने तो कमाल कर दिया चन्त दिनों में सबका दिल जित लिए इसको तुम यहां से जाने बिल्कुल नहीं जाने देंगे तो फिर बीच में बोला हम दोनों दोस्तों के बीच में बोलने वाला तू कौन है मैज भाई आप हैं बड़े मतलबी अपने मतलब की लिए किरन को खुद इस घर में लेकर आए जब मतलब निकल गया तो खुद इस घर से बागावे रहे हैं अगर ऐसी बात है तो मैं अपनी बेटी को हर गिज नहीं लेकर जाओं तो इस दैए अधर आजा तू मुझे क्यों उलजन में डाल रहा है तू अपस क्यों लेकर जाता मगर क्यों अरे यार कैसे बताओ तेरी भावी किरन को बहु बनाने के सपने देख रही है कि यह बता कि कि इस घर में किसलिए ती इसलिए कि तुम्हारा बीटा कौन सा है करेक्ट परके दोस्ती करके है क्या नहीं तो क्या कि अभी तक यह तो वह बिल्कुल फ्लॉप और उदर वह सुमन पैसला कर बैठी है कि मैं जल्द से जल्द कि इस घर में बना कर लाओंगी अचा? मान ने मुचे मुझे तुम्हें चुन्नी का अधिकार दिया है लेकिन मुझे तुम्हें चूमनी का परमिशिन चाहिए क्यों माना के तुम बहुत खुबशूरत हो लेकिन अपने आप से इतना प्या है वो वो आच्चिली मैं लिप्सी का कलर देख रही थी अच्छा चलो तैरो जाओ क्यों सुरेन को तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है सुरेन जरूरी बात अच्छा बंद कर काम की बात करता है तो मलूम पड़ेगा च्छेर्श क्या हो तुम लोग पी नहीं रहे हो यह मेरी तरफ क्या देख रहे हैं तुम्हारे जैसा दोस्त हो तो दुश्मन कब्स पह। Chief का ट्राइंगल है दोस्ति में जा ज बात तिल में हो वह जुबां पे तो होनी चाहिए न वंगद मुझे लगका की जो हमारे दिल में ऑर जो तुम्हारे ुडमने भू तुमारी का पे कि लिए मिशाल के तो और पर फैर्क पेसकी पी पी रहे और यह पुट पी रही हम इसे मतलब हमारे कोछ और आपके देल में कुछा 10य नाका लिए लगता है आपके दिल और हमारे दिल के खैलात कुछ मिलते जुलते नहीं है इस गिलास के साथ काफी नानसाफी हुई है अब बढ़ी कमे तुम मुथ से कुछ कहना चाहा रहे थे ना पता हऊ ना क्या कहना चाहा रहे थे अरे ठेरो याद सारे के लास तुम ने खाली कर दिये है हम क्या खाग पेंगे वेट आव लच प्लीज यूष प्लीज अचिली फो लाज अरे तोस्ती जो निभानी है यार क्या कर रहा है मगर तुम उसे कुछ कहना चाह रहे थे नहां मैं तुम से यह कुछ शर्मा था क्यों है सुलेन कह रहा था कि वह तुम्हारे डैड़ी आ गया है लंडन से और तुम हम दोलों को छोड़ के अपने घर चली जाओगी किसी बच्चो जैसी बाते कर रहे हो तुम मैं कौन सा जा पान जा रही हूं मैं तो वस यही हूं इसी शहर में तुम्हारे बिल्कुल करी और इसे जाना थोड़ी कहते हैं अरे हां तुम मुद्छे कुछ कहना चाहरी थे न हम बताओ न क्या कहना चाहरी है घरमेर क्ष्छा इनको जाके नमस्ते बोलकर आए अब जाली वाला कपरा ये उसको दुबई में एकश्पोड करेगा नी उधर बहुत घरमी है ने तो उधर माल ज्यादा चलेगा तेडा उसमें घबरानी की कोई बात नी मैं चम्णाल लूँगानी नमस्ते हम नो तुकुरे मैंने कितनी बारमाना किया मैने साथ मजाक मत करो मजाग का कर रही हूं आंक紹 सिर्फ नमस्टे कर रही हूं औरे नमस्टे किया भार में , एक ऐसा होटल है यह छुकरी मवाली होकर निस्टरफट है आप मवाली किसको कह रहे हैं। लड़कीयों को मवाली कहते हो आपको शर्म नहीं आती। आप लड़कीयों के बेवरें कि सारह दारूपी्ति जुलती रही है, तेरे को सीं आती। आठे़ अ अंकर दारूपीने के बाद भी नमस्ते तो किया, nosso गासी में। कुछ बुरा बोली मैं तो सिर्फ नमस्ते करें और ये खाम का मुझ पर भड़क रहे हैं अरे बाबा इशना नी अभी जाने दो माभी ये लड़की तुमारे पास बीचान इतना प्यास है कि तुमको नमस्ते बोलना है और तुम भी तुम भी चलू हो गया अरे नमस्ते से मेर अरे खुपणी का छप्रा हो जाता है नी में अपने मस्ते नहीं बोलने का अरे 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 ये तो गई का अरे हाथ तो दीजे अरे गिरेगी क्या करती है Excuse me, ladies and gentlemen. May I have your attention please. ये ये जो अंकिल है न यहाँ पर ये एक बहुत महार आदमी है. इन्होंने जिंदगी में पड़े-बड़े कारनामे किये हैं और सरकार इनको इन कारनामों के लिए एक बड़ा इनाम देने जा रही है इसलिए आप सबका पर्ज बनता है इन अंकिल को नवस्ते बोल दे जाए बोल दे जाए नमस्ते, अंकल. लोत 스ई हो दो तो यह आग तुम दोनों की लगाई हुए है य फ्टों वाली संयकने रे यह लिए तो अटुम दोनों को मैंनेैं एक बाल कि इसको मैंने नाम मेरा सकतेड़ मेरा नाम क्या है मिनला्सथी था लया यह है लोगाइब मेश तो आफिरेका ऐसाने का जाँओ अपना प्लैन कामियाब हो अभी घर जाएगा और मां से इसकी शिकायत करेगा और मां ने जो इससे बहु बनाने का सपना देख रहा है वो टूट जाएगा मिशनकाम्प्रिष्ट है अंदर किदर जाता है बीकारी का अंदर जाका बीग मन्गें आखया क्या तुभी मेरे को भी मेरे को भीceny समझता है में बाजो वोले बेका मालाड दी काहे पताना नहीं मेरे को इस नानी से नॉशिक आमकूर 1 कि अधिया किस्ट है कि अधर थो दो छोकर लोगों कि अधर है कि अधर किया कि हुआ किसने किया यह उन्हें मिलकर उस चोकृड़ी को डढ़कि दारूपिलाया फिर उसको चलाया बढ़ी छोटल में मेरा फॉट्टा उगा राया तुम सबको में ले निवेजना मेरा नाम मेरी नाम वाझ नाम नमस्ते आप अट सुरह रे किस फ्हॐ OS इसे क्या हो गया था इतना चिला हो अखुछ नहीं पागल ए düşीई आख़ कुछ नहीं पाग़ Luck पर हम लोग चले चलिए इस्टर जी बाकी बाते हम ओफिस में बैट कर तय कर लें ठीक है नुश्टे नुश्टे अले कुछ इन दोनों हम तो समरकंद होटेल गये ऐडी समरकंद होटेल गये साथ में किरन को भी लेकर गये वहा शराब पिला है तुम दोनों ने उसको नहीं डैडी वो खुद पूरी थी अब उस शरीफ इंसान को क्यों परिशान कर रहे हो क्या हलत बना रखे तुम दोनों ने उसकी पर आ बोलते क्यों नहीं आपके डाटनेका टाइब खत्म हो गया अब हांके किशी को डाटने का तो मांक मांक मांका बाइब सुमान सुमान बैंजी घर में नहीं है वो सत्यन अरयन की पूजा में गई है आने में कुछ देल लगेगी क्या यार खोवी आज ही सत्यन अरयन की फूजा में जाना था। सारी मेहनत और केक राय पर पानी फिर गया है कि अरे हाँ सुरेन को मुझसे कुछ कहना था सिर्ष आजा किरन को मा की नजरों से किराने के लिए आप एक नई तरकीब सोचनी पड़ेगी तरकीब होला उसली आजए इस घर की बहू बनाना चाहती है इते हमारी माश करनी हमारी माश जब लग करके हारे दिनों का पथारा करना चाहती है लेकिन किरन ये नहीं जानती है कि जिस दिल में हमने उसको अपना सच्छा दोस्त बना कर बिठाया है हम उसी दिल में उसके लिए नफरत भी पैदा कर सकती है कर सकता है कि यह सुबह सुबह किसी को कुछ बताए भी ना चुपके से घर छोड़ कर कहां जा रही हूं बोलो बिटी अंकल आपकी शिक्षा पर अमल करके मैंने उनके दिलों में जहांकर देखा मैं उनके बहुत करीब पहुच भी कई थी लेकिन मेरी बतकिस्मती तब तक उन्हें पताचल गया कि मैं इस घर में क्या करने आय थी हाला कि मैं उकाम भूल भी चुकी थी आंकल पाडिसमा लग्ट तब तक उनके दिलों में मेरे लिए नफरत पैदा हो गई एसी नफ्रच जिसका मैं ना बेटा बस बेटा अब मेरा यह रहना ठीक नहीं है नहीं बेटा नहीं मुझे जाने दीजिए ना बेटा नहीं मैं आपके हाथ चोड़ती हूँ नहीं बेटा मुझे मत रोके आपको मेरी किसम कि यह ले अच्छा कि तुमनाश्टे से पहले एक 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 शराब हो जाए वच्छों कि मतलब रात की उतर चुकी होगी ना तो शुरूर को बरकरा रखने के लिए अगर एक एक हो जाए तो उसमें को बराई थोड़ी है भूली नजरों में कि या वेक्त ने शराब सकते हैं Será कि यह आ क्यारे वीजह願 रहे है इन दोनों इन दोनों ने किरन को शराब पिलाई हाँ बैन जी हमारे इन सफूतों ने किरन को शराब पिलाई और वो उसका दिल टूड़िया वो यह घर छोड़के चली गई क्या, क्यों रहे, ये क्या हरकत की तुम दोनों ने, क्यों शराप बिलाई उसको एक मिनुट बैंजी, ये सवाल इन से पूछने से पहले, आप यही सवाल अपने पती देव से पूछिए, इनको सब मालूम है मुझे कुछ नहीं मालूम अच्छा, आपको कुछ नहीं मालूम है, पहले तो भूस में चिंगारी फेक दिया, जब आग लगई तो दूर से खड़ो के तमाशा देख रहे है, किरन कुस घर में कौन लाया है आप न, उसे मालूम करवाने के लिए, कि इन दोना में से आपका बेटा कौन सा और मेरा बेटा कौन सा है चुपके चुपके इतनी बड़ी चाल चलिया आपने मेरे ममता के खिलाफ इतना बड़ा शडियंत्र रचाया आपने मेरे, मेरे प्यार का बज़वारा करना चालते थे आप आप तो सारी जिंदगे पर चिपट करते रहे और मैं पागल उसे मज़ाग समझती रही एक बात सुनिए, ये दोनों बेटे मेरी दो आखे हैं इनको मेरे चेहरे से जुदा करना चाहते आप चेहरे से आखे जुदा हो सकती हैं, लेकिर एक मा के मन से उसकी ममता कभे जुदा नहीं हो सकती कभी एक बार ये तो सोच लेते, कि इस बात का तुमारे बीवी को पता चलता तो उसके दिल पर क्या बीचती कभे सोचा आपने? सोचा है, पिछले बीच साल से सोच रहा हूँ, लेकिन तुमने कभी सोचा कि पिछले बीच साल से मेरे मन पर क्या बीत रही है? दूसरों के अवलाद को सीने से लगाने से वह अपनी नहीं हो जाती किसी दूसरे के शरीर का हिस्सा अपने शरीर को जोडने से वह इस्सा अपने शरीर का हिस्सा नहीं बन जाता वो सिर्फ कपडों की तरह अपने शरीर से चिपका हुआ रहता है अवलाद अगर घर से दूर भी होती है तो मन को यह तसली होती है कि एक नए एक दीन वो जरूर घर आएगी मैं जी भरकर उसे देखूंगा बेटा कहकर सीने से लगाऊंगा मगर यहां 20 साल से अवलाद घर में हैं और मुझे पता नहीं कि मेरी कौन सी है किसको मैं बेटा कहकर सीने से लगाऊं कब तक मैं दुनिया से नजरे चिपाता फिरूंग अब मुझे हर एक की नजर में सुबह शाम सिर्फ यही सवाल नजर आता है कि मिल गया तुमारा बेटा और अब मेरी नजर में उनको जवाब तेने की और उनसे आखे मिलाने की हिम्मत नहीं है मुझे सिर्फ अपना बेटा चाहिए बस एक मिनट भाई साब आपके सवाल का जवाब है मेरे पास इन दमाब बातों का एक तरीखा है और यह 20 साल की जंजट आज खतम कर देते हैं ब आज आप कुछ नहीं बूलेंगे आज भाई साब में बहुत बड़ी बात कही है इसी बात उन्हें पहले कभी नहीं कही थी और जब बात हुई है तो फैसला होई जाना चाहिए आपकी शर्त है ना कि आपको अपने ही बेटा चाहिए जी हाँ तो ले लीजी बेटा लेकिन उसके साथ साथ मेरी भी एक शर्त है बेटों की बटवारे के साथ साथ आपको एक चीज का और बटवारा करना होगा किसका बटवारा इस हवेली का जायदात का हर चीज का बटव ना सुमान यह मेजर क्या कह रहा है आखिर गद्दार के आरजु उसके जुबा पर आही गई यह मेजर पिछले 20 साल से इस घर में अपने बेटे के लिए नहीं बैठा है बलकि यह हवेली यह जाइदाद यह दौलत हडप करने के लिए चोर की तरह घुज़ा हुआ है आगे चब नी बोछे तुम हरे तुम त remarkably तुमको सलामत हो मैं सारी जिनरी की खरीब थाप भिकारी खारी लोगा संटहरी तुम्हारी दौलत मेरे। होगा पर सब्सक्isfaction घख़प करें ने कि नोगी सब्सक्राइक च्रफण मेरा होसी तापका परा नोगी तुम यह क्यों कि च्याशत नहां shows इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम्हारा बेटा भले मेरे साथ रहे लेकिन एक बड़े बाप की अलाद बनकर रहे एक इस्ददार बाप की अलाद बनकर रहे एक गरीब बाप की भीकाडी अलाद बनकर न रहे इसलिए इसलिए मैं बड़वारी की बात कर रहा था भाई साब, भाई साब भगवान से प्रार्थना कीजी, ऐसा दिन मेरी जिन्दगी में कभी ना आए, कि मैं जीते जी अपने बच्चों से चुदा हो जाओ मैं तो एक बाप को करा, एक मर्द होका निंकी जिदाई बर्दाश्ट नहीं कर सकता आप तो मा थे, आपने इन बच्चों को दूद पिला कर इनको बड़ा किया है, आप इनकी जिदाई कैसे बर्दाश्ट कर सकती है, लेकिन, सबसे पहले इन दोनों को सजा तो देनी पड़ेगी, इदर आप, इदर आप, ये किसका एडिया था, केरन को शिराप पिला कर बैंज आप, लेकिन, पहले मैं माँ से माफी माँगना चाहूँगा क्योंकि, किरन के साथ साथ मैंने मा का भी बहुत दिल दुखाया है, मा, मुझे माफ कर दे, मैं जानता हूँ मैंने बहुत दुख दिया है तुझे, देख, मैं अपने कानों को हाथ लगा के, तुसे शामा जानता है, माँगना चाहिए, आप खामाद से चिला रहे हैं, जितना कुसूर उसका उतना कुसूर मेरा भी है, तो पहले क्यों नहीं बता है तुने, आपने बताने का मोगा का दिया, बच चिला जा रहे है तुझे, वो माफी मांगकर आ जाय, तु फिर तु भी जाकर किरन के सामने नाकर अगड़कर के माफी मांगना क्यों बता है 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 मेरी दियhouse को निशाथ usual तुम्हारे इन जख्मों से कहीं ज्याता केरें फिर अबर तो मुझे मार्फ़ सकती है यह सकंदम इत्ना कहरे नहीं जिसे तुम नभर सको तुम्हारी सख्मों को बरने के लिए इसका दे सकता ओ करいます तुम्हारी जानना मांगू, दिल मांगू तो I love you I love you Kiran 茶 की एक दिल मांगू uğू जानना मांगू चुम्हारी जानना अजाँ मांगू व्रकुम्हारी जाना बार्ड़ तितली के पंखो जैसी शबनम के मोती जैसी नाजुक है राहे वफा तितली के पंखो जैसी शबनम के मोती जैसी नाजुक है राहे वफा मेरे दिल में ही रहना, मुझे दिल में ही रखना पितली के पंखो जैसे शबनम के मुती जैसे नाजुक है दा है वफा मेरे दिल में ही रहना, मुझे दिल में ही रखना पर जो कि तुनित व्यूद्ध रहा हुआ। खुश्बू ना साथ छोड़े, सूरज में आग है पाए, तिर ने न मूखो मोड़े काटी है गुई में फिर भी, खुश्बू ना साथ छोड़े, सूरज में आग है पाए, तिर ने न मूखो मोड़े जाहत के दर्दो रम, खुशियों से है न कम, सच है यही सजना मेरे दिल में ही रहना, मुझे दिल में ही रखना तिपली के बंब जैसे शब्नम के मुद्धी जैसी लाजुप है दाएवापा मेरी दे मेरी रहरा, उची दे मेरा मेरा हम त्यार में न लेंगे, कस में न कोई बादा मच दुम्ब है भरोसा, अपने से भी जाना हम प्यार में न लेंगे, कस में न कोई बादा मुझे तुम्ब है भरोसा, अपने से भी जाना मुझे तना यकी है रब, रुतना यकी है तुझ पर रब से नहीं तुझो जाना मेरे दे में ये रहरा, मुझे दे में रहरा मेरे देल में रहरा मुझे देल में रखरा चलो केरण कहाँ? घर, मा के पास देखो सुरे, मैं उस खर से बिना बोले चलियाई थी अब मैं उस खर में तौप कदम रखूँगी जब तुम मुझे डोली में बठा कर दुलान के रूप में ले जाओगे ओके I love you अब बाबा एसा नहीं थूरा स्टाइल छे खरा रहे हो ने फूल को एसा रखो एसा स्टाइल छे खरा रहे हो तुमको मालूम है प्यार और फोटोग्राफी दोनों अंधेडे में डेवलप होता है उस समझ में आया अच्छा अच्छा में बात में समझाएगा नी थूरा स्माइल लखो बाकी में इसा बाल लेगा अरे ऐसा गंदा स्माइल नहीं बाबा फ्यार से स्माइल दो ना हाह हां हां करेक्ट है थोड़ा ऐसा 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 खरा रहा एग्या किल्दर गई तुम थुक्रि किल्दर भी गाएबो जाती है अरे प्ष्में किधर से आगे अच्छावआज के दिन मिले कुन नमस्ट नहीं बुला, भाई किरन को नहीं लाप आपाएगा, इतनी देर हो गई और किरन भाई के साथ आएगी नहीं, मा मैं जाता हूँ मिंटो में उसको लेकी आता हूँ, आच्छा आच्छा यहानि भाई के साथ वो नहीं आएगी, और तेरए साथ आएगी, वो कैसे हैं, मा हमारी style कुछ हमारी बात ही कुछ special है हमारा समझाने का तरीका ही कुछ और है अच्छा इसी कौन से style है तेरी इसी कौन से special बात है तेरे अंदर बता तु कुछ शुपा रहा है अगल याना मा मैं तुस्से जूट नहीं बोल सकता हूं मा मैं किरन से प्यार करता हूं पैच तु सच मुछ किरन से प्यार करता है अब में यू गया और यू समझा के वापस लाएँ अब मैं जाओं यह ले लो भाई आगया मैंने बोला था ना किरन इसके साथ नहीं आएगी देखा क्यों अभी देखो कैसे मू लटका के खड़ा हुआ है हम बोलाएं और बोनाएं ऐसा कभी होई नहीं सकता अपर एक किरन विरन हमारे सामने के चीज़ है मैंने उसको जट से बोला वो फट से मान गई अच्छा और क्या अभी बुद्धू जब मैंने तेरा नाम लिया तो वो मानी मा मैंने को मनाने की इतनी कोशिश की इतनी कोशिश की लेकर नहीं वो मैं तो अब उस घर में तभी कदम रखूंगी जब जब नरेन मुझे मनाने के लिए आएगा मैंने का वा बेटा नरेन तुमने तो अच्छे का से किरन पर जादू जलागा रख दिया माय बहुत बादमाश होगे इसको सोदानना पड़ेगा मातो तेरी शहीली है तेरी दोस्त है तुमासे कुछ नहीं पर सांस लेकिन के एक शर्त है शर्त कैसे शर्त भाई पागल इतना उतावला मतो वो तुछ से कोई खुद्दकुशी करने के लिए नहीं कह रही है मा किरन का है कि उस घर में तभी है कि जब उल्लू का पठ्था उसको दुनन मना के लिए कराएगा क्यों रे शादी करेगा उससे हां करेगा शाली हां करेगा जाता हूं कि तुम इस पूरे खर को बस रॉष्णी से चका चॉन गर्दो दिये जलाओ मिठाईयां बाटो सारे शहर को बता दो कि आज मेरे भाई का रिष्टा पक्का हो गया है और बाई, गले तो लजना, मेरे भाई आजा, और आजा तो गॉझी वाई आज़लो ग्रेट, वाई आज़लो कि अच्छावी काम क्या है अच्छी तरह से जानता हूं किरन से मिलने जा रहा है अच्छी तरह से जानता है अच्छी तरह से जानता है अच्छी तो आप किरन से मिलेंगे और नहीं किरन आप से क्यों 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 इसलिए क्योंकि किरन भी इस पूरे चकर में बराबरी की हिस्सेदार है और उससे भी बात कर चुका हूं और वो मान भी गई है क्यों क्यों मुहबत का यही हासिल के याद है बने का दिल खयालों पर तुम छाए बहत याराए बहत याराए तुम्हारे गहेरी पल के वो पुन में प्यारी आखे वो पुन में प्यार के साए बहत याराए बहत याराए कुल ले वो याराए Lamb शिकायप है बहारों को बहारों को नदारों को बुलाते हैं ये सबतों को मेरे शामोश शामों को मेरे बेचैन राखों को जो हर पल ढूड है तुमको जो हर पल ढूड है तुमको वो महके बहकी संसे वो चहके चहके बाते खयालों पर तुम चाए बहत याराए बहत याराए कर दो मेरे को भी पर लो बहत यारगों को मेरे तुमको लिखी है जाने क्या किसमत, मगर इतनी सी है हसरत, को शामिल सिंधगी में दूँ सभा सुर्ज उगेगा जब या रात को चांद निकले तब मेरी बाहों में बस हो तू, में बाहों में बस हो तू वो राशन चांद सा चहरा, सियाज लुकों का वो पहरा, खयाल कर तुम झाए, बहुत यादा आए महबत का यही हासिल के यादे है बने का दिल खयालों पर तुम झाए, बहुत यादा आए तुम झाए, बहुत यादा आए बहुत यादा आए तुम झाए, बहुत यादा आए तुम! अरे महेश भाबी, एक साथ अचादत तो क्या करे, आप अपने दिल की बात तो कहेंगे नहीं इसलिए हमें ही पहल करनी पड़ी भाई साब हम किरन बेटी का रिष्टा मांगने आये है सच तुम शराब पिरे हो? कभी-कभी दिल की बात को जुआ पे लाने के लिए शराब का सहरा तो लेना ही पड़ता ना किरन? क्या बात है जिसे, कहने के लिए तुम्हें अचानत शराब का सहरा लेना पड़ा? क्या बेड़ता रहा है पड़ता रहा है महेश यह तुम्हें पताया है कि कि लड़के के साथ कि अच्छा पार्ट कर रहा है जो बगएर किसी आग के बगएर किसी पंधन के और बगएर किसी फेरों के होता है जैसा कि आज तुम्हारे और मेरे बीच में होने वाला पागल हो गए तुम अगर तुम इसे पागलपन कहती हो तो पागल ही सही मेरे यार के बेटे के साथ मेरी बेटी की शादी है तरह शहर देखता रह जाएगा बेटीया क्या बात है क्या तुरेंद क्या हो यह इतनी खूबसूरत जवान बेटी को बगल में रखके एक जवान लड़के से पूझ रहोगी क्या हो रहा है कमीज बेहया काली नहीं देना काली देना मुझको भी आता है तुम मुझे गाली देगा क्या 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 मैं भी तेरी कुछ नहीं लगती नहीं तुम भी मेरी कुछ नहीं लगती तुमने मुझे प्यार दिया उसका बहुत बहुत शुक्रिया अगर मौका लगा तो उसी कीमत मा तुम्हें चुका दूँगा प्ष। वाह बिच्जे वाह जिसे मैं अन्मोल कहती रही हिए वही मेरी का मौल लगा रहा है तुम दोनों को एकचे सा प्यार दिया मैंने कभी फर्क नहीं किया तुम दोनों में तो तुमारी मजबूरी थी तुम खुद नहीं जानती थी कि तुम्हार असली बेटा कौन सा है और उसी मजबूरी की वज़े से मैं तुम्हें और तुम्हारे उस फटीचर मेजर को बरदास्ट करता रहा हूँ आज के बाद तुम या वो फटीचर मेजर मेरे घर में नजर आए तो मैं कोड़े मार तूगा सुरेन सुना नहीं वो बुद्धा क्या कह रहा है बंद करो यह प्यार का नाटक और तू भी अपना नाटक बंद करां यह सब दुनियादारे की बादे छोड़ा और मेरे साल आजा एश करेंगे अरे यह सब ढूंग है असलियत तो यह कि तू मुझ पर मरती है मरती है तू मुझ पर अगर मैं यह से गया ना तो सारे बंदन तोड़के भागी भागी आएगी तू मेरे पीचे देखना चाहते हो क्या दिखाएगी क्या दिखाएगी कि रहें कि अ कि अब ने नरीन के नाम का सिंदूर अपने माथे पर लगा लिया है यह तुम्हारी गलत पहमी और हर बेहुदा सवाल का जवाब है तो नहीं तो कोई और सही कोई और नहीं तो कोई और सही सुनिए घर में कदम रखने से पहले आप एक मिनिक मेरे साथ चलिए देवी मा के सामने आप मुझे एक वच्चन दीजिए आज जो भी कुछ हुआ उसका जिकर आप नरीन से नहीं करेंगे वो सुरेन से बहुत प्यार करता है वो यह बर्दाश नहीं कर सकेगा नरेंद्र के दिल में सुरेंद्र के लिए जो प्यार है वो अफरत में नहीं बदलना चाहिए वादा कीजिए मैं वादा करता हूँ कि मैं नरेंद्र से कुछ नहीं करूँगा लेकिन तुम भी एक वादा करो कि आज के बाद सुरेन नाम का चिराग इस घर में नहीं चलेगा क्या कि आज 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 यह यह अपना सामान लपेटो और निकल जाओ यहां से कि दुबारा तुम या तुम्हारा वो बेटा सुरेन नजर आया ना तो मैं गोल ही मार दूंगा आज उसने यह साबित कर दिया कि वो मेरा नहीं तुम्हारा खून है तुम्हारा देखना जाओ काम करो कि तुम्हारे उस कमजर्थ बेटे ने किरण जिसकी शादी हम नरेंच से करना चाहते हैं शराब पीकर उसकी इज़त पर हाथ डाला और जब हमने उसे रोकने की कोशिश की तो मुझ पर हाथ उठाया इससे पहले कि इस वारदात का बदला मैं तुमसे लूँ तुम खामोशी के साथ यहां से चले जाओ इस शरम बेहाँ पेरा खून इतना सुफएद हो गया कि तुने शराब पिकर करन की आपरूप अरे तुने अपनी माँ पर हाथ उठाया वो इंसान जिसने सारी जिनने की तुझे अउलाद की तरह पाला तुन इसको गालिया दी उसको धक्या दिये जवाब देवना मैं तरह खून पीजाओंगा जवाब दे खून कर दीजे डैट माँ डालिए जिस अउलाद को आप जैसा डैड नहीं पैचान सका उसे जीने का कोई हग नहीं क्या मतब़े तेरा आप क्या समझते कि मैंने शराब पीके किरन की इज़त पर सस्मुच हाट डाला क्या मेरा खून इतना सफेद हो गया डैडी कि जिस मा की एक खुशी के लिए मैं अपनी पूरी जान कुर्बान कर सकता हूँ मैं उस पर हाथ उठाऊँगा एलौन तो तुझे इसाब करने की क्या ज़ूर हुथी में आपकी सठकी kısm काकर कहता हूं डैडी यह सब फिल्ट légे मैंने अपने आपको खुद को दुनिया की नज़रों से गिराने के लिए दिखावा किया था डैडी खुद को दुनिया की नजरों में किराने का दिखावा लेकिन क्यूं जान लिए कि सुरेन मेरा बेटा नहीं है ऐसा कौन सा नया सिक्का मिल गया जिसकी चित पट ने आपको ये बता दिया कि सुरेन आपका बेटा नहीं है मेरे तजरूबे ने वह बिच साल का तजरूबा जो मैंने अपने बीबी और बच्चो के बीच में गुजारा है इससे ज्यादा तुम्हें बताने की मैं जरूरत नहीं समझता आपको बच्चों का तजरूबा कपसे होने लगा डैड आप तो सिंदगी भर इस उधेड बुंद में लगे रहे हैं कि हम दोलों में से आपका बेटा कौन सा है हमें आपसे कभी प्यार नहीं मिला डैड हमें प्यार मिला तो मां से आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप ये फैसला करें कि हम दोलों में से आपका बेटा कौन सा है यह अधिकार किसी को है तो वह मां को है जिसकी कोक से हम दोलों में से एक में जन लिया मां अगर मुझे एक बार कह देना कि सुरें कि इस घर में लाकर ही रहूंगा तो बाद दो रहे मेरे बेटे जिन्देगी की असली जंग का सिपाई तू है यार क्योंकि दुशूरा से जंग लड़ना बहुत आसान है मगर दिलों की जंग लड़ना प्यार की फर्ज की मभबत की इनकी जंग लड़ना बहुत मुश्किल है को इंसान के बसकी बात नहीं बिटा वो जंग तू जीत गया एक महादूर सिपाई के तरह तूने प्यार को अपने हुआ हुआ है कि एंगे तरह कि उस्कूल बिटा है कि उसके इस कि नाम का क्वाइए प्रेंश जै इस बेडिया कि कि स्कूल है कर दो कर दो कर दो कर दो ? कर दो कर दो एक मिए, वक्त की धारा वोड़ दू हर एक रिष्टा तोड़ दू तुजो कहें मां दुनिया क्या है मैं भगवान भी छोड़ दू मुझको धर्म इमान जैसे मान अधर करें अधर शुद्धागर में बहुत परिशानी में पड़ गया हूं जबसे उन दोनों को घर से बाहर निकाला है सुमन गुमसुमसी रहती है और नरेन उन दोनों को ढूंडने में लगा हुआ है परिशान मत हो महेश देख शादी की तारीक नजदीक आ रही है एक बार शादी हो जाएगी न सब ठीक हो जाएगा बहुख घर में आएगी तो भावी का भी मन लग जाएगा और दीरे दीरे नरेन सब भूल जाएगा अरे तुम अभी तक नेयर नहीं हुए मां सुरेन नहीं है खुशी मनाने का दिल नहीं करता हु तो तुझे क्या लगता है मेरा मन करता है मेरे एक बेटे के बगर इस घर में शहनाईया गुझ रही है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इन शहनाईयों के आवाजे छोड़े बनकर मेरा कलेज्या काट रही है मगर क्या करे इसे का नाम जिंदगी है और किरन के बारे में सोचो सारे महमन आ चुके हैं अगर ये शादी नहीं हुए तो किरन का क्या होगा चलो बेटे जल्दी से तयार होकर आजा चलो उठो आईये। आये मिष्रह जी ने। आये आये मिष्रह भृष भृष भी ने शाँ डियरा आये आये शाट्स लिजांत नमस्टै मुभालक हो मैयाज़श वालक। बबारक हो मैयाज़श मुभालक हो क्या रंगा- coolerना फिल जमाय आए पपा आईए आईए इस्तानी सेट हलो आपके आने से तो मैफिल में चार चांद लग गए लेकिन ये चांद ज्यादा देर टिकने वाला नहीं है एक अरिजन्ट काम से आज शाम की फ्लाइट से मैं हंकंग जा रहा है नी अभी क्या है कि परोश्योंने के नाते मेरा फरच बनता है कि बच्चों को आशिरवाद देते ही जाओं इक गिफ्ट देके मैं निकल जाएगा अच्छा है अच्छा है अच्छा है कि अरे बाबा साधी मुबा रखो जूले लाज तेरे को सो बच्चों का बाप बनावे ये लिए तोफा लिए बाबा ये स्पेशल तोफा है तू भी कि मेले कु क्या याद करेगा हाहा हा है मैं हंकंशी आने के बाद देरे को फोन करें शचाए है तो फिर उदर दूला कोने थ कि अगर आज की दुनिया में भाई भाई का गला काटता है तुन्हें अपने भाई के खातिड़ अपना प्यार अपनी जिंदिगी का बलीदान दे दिया अरे बेटा ये देखकर तो दिल कड़ता है मैं तेरे पैर चुलू अंकल क्या कर रहे हैं आप अंकल ये राज सिर्फ आपके और मेरे बीच में रहना चाहिए किसी और को पता लगिया ना तो सब करबड़ हो जाएगा लेकिन बेटा मेरे हाथ से बहुत बारा मिस्टेक हो गया है मिस्टेक? मैंने एक दिन तेरा और किरन का फोटू उतारा था उसको बरा करके शादी के तोफे के रूप में नरेम के हाथ में दे दिया मैं फाल इसको? मैं नहीं, मैं फालूंगा नहीं, नहीं घीरा भै, नमस्ते, नमस्ते, मसी नहीं आई आच्छा मैं ने शेफाल जिया तात्रत रें, आप्टाष्त्वी ऐ लास्रस घरो है == आये, आये, कूझ रहो नावे थे, जमख्य कोई रहार रेके कारो आये! आये, आये... कुस्य है, कुस्य है? अउकल! अउख्यो, आउकल! यह देखो! लुरेन! है कि ओम गामदेचा बनुआ साहा कन्या को गलाइए है कि है कि आप आये बेजियों आप है जाना गिरश नहीं है ऐसे इन तो बाड़ी है अंचारे मराज़िए नाय पया रखेल्ध श्राण दरते रे विदिए है रो जुनेंद क्या चुपा के लिए जा रहो अपने गुनाहों के सबूत ताके किसी को यह ना पता चले के शादी के पहले किरन और तुम्हारे नाजायस तालुका थे अपनी जुबान पर काबो रख नरेंद मा तो ऐसी लड़की को बहु बनाने चाती जिसका दामन गंदा हो क्या पक्वास कर रहा है तो मैं पक्वास नहीं करना मा यह देख यह देख यह इसका सबूत एक और जोए खैर मर्द की बाहूं में पेशर्म की तरह लिप्टी हो ऐसी लड़की के जड़दार घर की बहूं नहीं बन सकती मां मैं यह शादी नहीं करूंगा नरें तू गलत समझ रहें मैं क्या जलत समझ रहा हूं तुम तोनों मिलकर मुझे धोका दे रहे हो मैं किसी ऐसी लड़की से शादी नहीं करूंगा इसके दामन में दाख लगा हो दाख मैन उसे चोहता नहीं है उस दिन जूटमुट शराफ का निशाम मैंनो इसकी इजद पे हाथ डाला ये सवाइक नाटा क्यूँ से और कुछ नहीं था तू तू ने शयराब पीने का किरन की इजद पे हार डालने का नाटा कियाता किया क्या exchwnie how to ask नहीं बोल सकता ना, मैं बताता हूं तुझे, तुने ये ना तक इसलिए किया, ताके मुझे मेरा प्यार मिल सके, अरे हकीकत तो ये है कि तु किरन से प्यार करता हो, किरन तुझ से, और इसका सबूत है ये तस्वीर, और किरन के आंसु भरी आंके, तु अगर एक बार, खुल का समसे चलते है रोजा, ते रिशा दिराच नरेन तु गल्टी कर रहा है, नाटक इसने उस दिन नहीं किया था, आज कर रहा है अपनी शराफत दिखा कर, क्योंकि इसे और इसके बाप को हराम का खाने के आदत पड़ गई है, लेकिन इस घर से बाहर जाकर जब भूख से मरने लगे, तब अपने शैतानी चेरे पर शर नहीं कर से ख़ए मिहां ज़रूर आए होँगे। बाई साथ बीस बरस पहले आपको मैंने कसम देकर आपके मूँपर ताला लगा दिया था वो कसम आज मैं तोड़ती हूं बैंजी नहीं बाई साथ बीस बरस से जो राज आपने सीधे में चुपा कर रखा है उस राज को बोल दीजिये बाई साथ बाल सर्थ इस अवरत को पहचानते हैं आप यह तस्वीर तुम्हारे पास कहां से आए 14 साल पहले तुमने इस अवरत से प्यार का ढोंग किया था क्योंकि 24 साल पहले तुम अपनी बीवी से मायूस हो गए थे कि यह कभी मा नहीं बन सकती तुम्हारे खांदान को वारिस का सुख नहीं दे सकती तो तुमने इसके साथ प्यार का नाटक किया दुनिया से चुपा के रिखसाब कंदर वेवाख किया यह रचान है कि दिन तुम्हें पता चला कि तुम्हारी पत्नी मा बनने वाली है तो तुम्होशी थे पागल हो गए और तुमने फॉरण दुख्यानी तर रिष्टा तोड लिया तुम्हारा कोई संपन नहीं है यह यह आप क्या कह रहें मरी पत्नी हो मेरी पत्नी तो वह जिससे 10 साल पहले मेरी शादी हुई थी yeah आप शादी शुदा है? हाँ हां मैं शादी शुदा हूँ और मेरी पतनी हमाँ Holz Can you? अपने मुझ से भी तुंशाधी की है ना मुझे स An to अनartet अत्शवारी देने इस दुन्या में आएगा मुझे माद जाने दीजे बहिया, मुझे माद जाने दीजे ये दागदास जिंदगी लेकर उर्ट में चीना नहीं चाते औरत की आपरू में गलत लग जाए उसे अच्छा है कि उसकी चिता में आग लग जाए नहीं बेन तो कोई वेसा आरा नहीं है अरे तेरा भाई अभी जिन्दा है तेरे सर की कसम में उसकी जिन्दगी को चिता ना बना दिया और उस चिता में सारी जिन्दगी आग ना लगाता रहा मैं तेरा भाई नहीं है तेरे बच्चे को हक मैं दिलाओंगा और जब तक नहीं दिलाओंगा यह दुनिया से नहीं जाओंगा यह भाईग अपने बेहन से वादा है मैसेट आपको जितना जिल्म करना था वो तो आपने कर लिया मेरे उसका इंसाफ अभी बाकी था उसको मेरे बेहन की आंसों की खीमत आपसे बादूर करनी थी हगवान किसी रूप में आएंगे और मुझे इंसाफ दिल्वाएंगे मेरे पेट में जो बल रहा है उसे इंसाफ दिल्वाएंगे मेरा तुम पर श्राफ है जिस आग में चल रही हूँ उसी आग में तुम जिन्दगी भर चलोगे कभी जैन से नहीं बैर पौगी कभी नहीं इस लिए इतिफाक से जिस स्पताल में सुमन जाकिल ती मेरी बिन भी वही दाखिल हो गई तो ऑपिर दोनों ने एक ही दिन बच्छों को जनम भी दिया उसके बाद मेरी बहन को दुनिया से उठा लिया इसके बाद अस्पटाल में आग लगई वो नर्ज जो बच्चों के बारे में सब को जान दी थी वो साग में जल गई मगर एक नर्ज जिंदा रही जिसको यह मालम था कि तुम्हारा बच्चा कौन सा और मेरी बेहने किस बच्चे को जनम दिया है अपके बच्चे को पह पहचानती हूँ लादो आपका बच्ची लादाए मनल है न कैसे को ही रहने दो उस्टाल की मश्यकों कइमें बहुत जुलुम हूँ है वो गुल्णके मर गई उसको उसका अधिकार नहीं मिला पी वाठीकार मेराना चाहता हूं मैं तुम से हाँच छोड़कर बिंथी करता हूँ कि ये राज किसी को मन बताना मैं बादा करती हूँ आप से वीश साल पhले मैं तुम से बदा लेने तुम्हारे घर आया था मगर तुम्हारी किसमत आचीती की मेरी सुमन बेहन से मुलागात हो गई इन्होंने मेरी कहानी सुनी, इसके बाद मेरे सामने हाथ जोड़ा मुझे मेरे बेहन के कसम दी, उसके बच्चे की कसम दी और मुझे से कहा के मेरा सुम्पर कभी जार न होने दू कि सुरिंदर को इन्हें ने जनम दिया, और ने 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 को मेरी बेहन ने जनम दिया है चाहिए है मेरे दोस्त, कि ये महान वरत, 20 साल से तुम्हारे हर गुनाह की जानकारी रखती है, तुम्हारे हर रात से बाकिफ है सुमन सुमन मुझे माफ कर दो अहरी, क्या कर रहे आप अब मेरे पती है और एक पत्नी कभी नहीं चाहेगी कि उसके पती का सर उसके सामने शर्म से चुप जा इसलिए मैंने 20 साल से ये रास अपने सीने में चुपाया रखा था मुझे माफ करती जी सुमन मैंने तुम सब लोगों के साथ इतनी जात्ती की और तुम मुझसे माफ ये माग रही हो हाँ क्योंकि एक राज आपने मुझसे चुपाय रखा एक राज मैंने आपसे चुपाय रखा हलाकि पत्ती और पत्नी के बीच कोई राज नहीं होना चाहिए देखा भाई तु अपनी जिंदगी से कितना बड़ा अन्याय करने जा रहा था अरे तु उस घर का बेटा है इस खांधान का वारिस है और तु मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी है अरे तु एस घर का कुछ भी नहीं हो या यह गर से घरति या तो तु हमेद जाना चाहिए इस ज़िए लिए नी ना रिन जिस घर में तू नहीं रहेगा जर भाई रहे और जहां मेरी मा नहीं वहाँ मेरा भगवान नहीं मैं भी तुम दोनों के साथ चलूगा, भाई, चलुमा रुख जाओ, रुख जाओ मुझे इतनी कड़ी सजा मत दो मैं तुम सब का कुनेगार हूँ तुम जो भी सजा दोगे, मैं आसकर सह लूँगा लेकिन, लेकिन इस घर को छोड़ कर मत जाओ मेरे, सुरेट भाई साब, रुख जाईए भाई साब आप ऐसे खुशी के मौके पर हम सब को छोड़कर कहां जा रहे हैं भाई साब, मैं यह जानता हूँ कि महेश आपका कसूरवार है सुमन, जब भी तुम्हे भाई साब कहकर पुकारती थी तो मेरे तन मन में आग लग जाती थी लेकिन आज मेरा दिल कह रहा है कि मैं तुम्हे भाई साब कहकर कहले लग जाओ प्लीज बाई साब अरे बस करो बाबा कितना टाइम खाओगे शादी का सुब घरी तो मत खाओ अरे उधर पंडितों को देखो अगनी के आजू बाजू बैटकर पसीना पसीना हो गया है ऐसा लगता है अभी इसनान करके आया है नमस्ते अंकर नमस्ते अंकर मेरा मतलब है थांक्यू अंकर झाल झाल बाबा बाबा झाल झाल झाल